हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब पेज पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले कक्षा 12 की भौतिक विज्ञान की। 2022 में पूछे गए जो सेट थे उन सभी सेटों को हम लोग सॉल्व करना स्टार्ट कर रहे हैं। प्यारे बच्चों, शुरू से लेके सभी प्रश्नों का जवाब आपको आज हम बताएंगे और एक ही वीडियो में सभी एक सेट के सभी सवालों का हम लोग अध्ययन करेंगे। तो प्यारे बच्चों, क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम लोग जो है कौन सा पेपर सॉल्व करने वाले प्यारे बच्चों, सेट वन रहने वाला है और जो कि 2022 का है। कहां का है प्यारे बच्चों, 2022 का ये सेट है। और पेपर कोड याद रख लो प्यारे बच्चों, पेपर कोड है 346 GA। मतलब हम लोग आज के पेपर कोड में 346 GA का सॉल्व करेंगे प्यारे बच्चों। और इस पेपर का जो कोड है, इस पे, इस कोड वाला जो प्रश्न पेपर है, इस पेपर का जो ये बहुविकल्पी सभी प्रश्न दिए गए हैं प्यारे बच्चों, इन सभी बहुविकल्पी को हम लोगों ने इससे पहले वाले ये कुछ दो वीडियो आए थे, उन वीडियो में हम लोगों ने सॉल्व किया था, परंतु आज यहां हम लोग केवल ऐसे देखते चलेंगे और जो बचे हुए प्रश्न थे आज हम उनको सॉल्व करेंगे। तो प्यारे बच्चों, एग्जाम आपको देना कैसे रहता है, नोट दिया गया है, निर्देश दिए गए हैं कि जो आपके पहले के जो 15 मिनट होते हैं प्यारे बच्चों, वो 15 मिनट आप जो है पढ़ने में बिताना चाहिए, प्रश्न को पढ़ना चाहिए अच्छे से, और सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, ये भी कहा रहा है। फिर इस प्रश्न पत्र में 5 खंड है, खंड अ, खंड ब, खंड स, खंड द और खंड य। खंड अ से एक एक नंबर मिलने वाले हैं, जो कि प्रत्येक प्रश्न आपको करना है। खंड ब से एक एक नंबर का है, फिर खंड स से आपको दो दो अंक वाले प्रश्न मिलते हैं प्यारे बच्चों, फिर खंड दस द से तीन तीन अंक वाले प्रश्न मिलते हैं, खंड य से जो है पांच पांच अंक वाले प्रश्न हो जाते हैं प्यारे बच्चों। और प्रश्न में प्रयुक्त प्रतीकों के सामान्य अर्थ हैं। तो प्यारे बच्चों, आइए अब हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न का। तो सबसे पहला प्रश्न क्या कर रहा है कि एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में धारा I equal to I naught sine omega t minus pi by two प्रवाहित होता है। मतलब कहने का मतलब है कि कोई प्रत्यावर्ती धारा है जिसमें इतनी करंट प्रवाहित हो रही है प्यारे बच्चों, और परिपथ के सिरों के बीच प्रत्यावर्ती विभव E equal to E naught sine omega t लगाया जाता है, तो परिपथ में व्यय शक्ति क्या होगी? तो प्यारे बच्चों, परिपथ में जो व्यय शक्ति होगी वो हो जाएगा शून्य। क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? वो आपका क्या होगा, शून्य होगा। ये चार ऑप्शन दिए गए थे, चारों ऑप्शन में से आपका चौथा ऑप्शन सही है। इसमें लोग कौन सा व्यंजक लगाएंगे जानते हैं, P इक्वल टू होता है V into I इंटू क्या होता है, cos phi, V R M S into I R M S into cos phi होता है प्यारे बच्चों। आप अगर इसका सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इसका सॉल्यूशन आपको जो है आई लिंक पे वीडियो दिखाई पड़ रहा होगा, आप वहां से इस सभी प्रश्नों का सॉल्यूशन देख सकते हैं प्यारे बच्चों, हमने बता के रखा है। आगे का सेकंड प्रश्न क्या करा, प्रश्नोत्तर एक का ख नंबर क्या करा, जीरो केल्विन पर शुद्ध अर्धचालक होता है प्यारे बच्चों। तो जैसा कि आपको पता है कि अर्धचालक एक ऐसा पदार्थ होता है कि जिसमें करंट का फ्लो नहीं होता, परंतु अगर हम उस अर्धचालक में क्या कर दे, ताप बढ़ा दें, क्या कर दें प्यारे बच्चों, ताप बढ़ा देते हैं तो वो विद्युत वो क्या कर जाता है, धारा उसमें फ्लो होने लगता है। परंतु यहां पर क्या करें भाई, जीरो केल्विन मतलब ताप नहीं बढ़ाया जा रहा, तो ताप न बढ़ाने पे जो शुद्ध अर्धचालक होता है उसमें धारा का प्रवाह नहीं होगा, अर्थात वो कैसा व्यवहार करेगा प्यारे बच्चों, विद्युत रोधी के जैसा व्यवहार करेगा, अर्थात ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका सही है। आगे क्या कर रहा है, आगे कर रहा है ग नंबर कर रहा है, वी इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन से संबद्ध दे ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य लगभग होता है। क्या कर रहा है, वी इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन से संबद्ध दे ब्रॉगली तरंग दैर्घ्य लगभग होता है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसका ऑप्शन नंबर एक क्या है, बिल्कुल करेक्ट है प्यारे बच्चों। ऑप्शन नंबर वन आपका क्या है, एकदम आंसर इसका सही है प्यारे बच्चों। ये कैसे आता है इसकी सारी डिटेल मैंने पहले भी बोला था, अब भी बोल रहा हूं कि ये सारी डिटेल आपको वीडियो पे उपलब्ध है, आप वहां जाके देख सकते हैं। आगे क्या करा कि भाई परमाणु के अंदर एल अल्फा कण किस बल के कारण प्रकीर्णित होते हैं। मतलब कहने का मतलब है कि कोई परमाणु हो जाए प्यारे बच्चों, जैसे कि ये कोई क्या हो गया, एटम हो गया, ये कोई क्या हो गया, एटम हो गया। अब इस एटम में जो भी कोई, ये कोई एटम हो गया, इस एटम में जो अल्फा कण जब बमबारी होता है तो अल्फा कण बमबारी होने के कारण ये अल्फा कण बमबारी होता है, अल्फा कण बमबारी कराने के बाद अल्फा कण लौट आता है, कुछ अल्फा कण निकल जाते हैं, कुछ अल्फा कण लौट आते हैं। तो प्यारे बच्चों ये पूछ रहा है कि किस बल के कारण ये अल्फा कण यहां लौट के आ रहा है। तो हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़े पढ़ा था कूलाम का नियम कि दो समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षण करते हैं। तो भैया दो आवेशों के मध्य लगने वाले बल को हम कूलाम बल कहते हैं, अर्थात परमाणु के अंदर अल्फा कण किस बल के कारण प्रकीर्णित होते हैं प्यारे बच्चों, कूलाम बल के कारण क्या होते हैं, प्रकीर्णित होते हैं। ध्यान देना, आप नाभिकीय बल नहीं लगा के आएंगे, इस बात को ध्यान देंगे। अगला क्या करा कि विद्युत चुंबकीय विकिरण स्पेक्ट्रम में अवरक्त विकिरण की आवृत्ति परास कितनी होती है प्यारे बच्चों। तो जो विद्युत चुंबकीय विकिरण स्पेक्ट्रम होता है उसमें अवरक्त विकिरण की आवृत्ति परास जो होती है वो तीन गुणे दस घाते बारह हर्ट्ज से तीन गुणे दस घाते चौदह हर्ट्ज तक होती है। तो इस प्रकार आप एक से लेके क ख ग घ अंग चार पांच प्रश्न आप कर लेते हैं। खंड अ का एक प्रश्न आपके सामने और बचा है प्यारे बच्चों, आइए हम उसको भी देख लेते हैं क्या कर रहा है, ध्यान से देखिएगा।
एक किरण पुंज वायु से जल में प्रवेश करता है, मतलब कोई प्रकाश का समूह है जो कि वायु से जल में जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा अपरिवर्तित रहेगा? प्यारे बच्चों एक बात ध्यान से समझना, जब भी कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, चाहे वो आपका वायु से कांच में जाए, चाहे आपका कांच से वायु में जाए, एक चीज नहीं बदलती, वो केवल कौन सी नहीं बदलती प्यारे बच्चों? आवृत्ति। मतलब आवृत्ति आपकी अपरिवर्तित रहती, वो बदलती नहीं है, और बाकी सब क्या हो जाते हैं? बदल जाते हैं। प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका खंड अ कंप्लीट होता है और खंड अ के सभी प्रश्न मैंने यहाँ पर बता दिया और सॉल्व करके इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बताया। प्यारे बच्चों उसी प्रकार खंड ब, खंड ब का जितना यहाँ प्रश्न है ये सारे क ख ग घ अंग, ठीक, और च, ये छह प्रश्न जो है प्यारे बच्चों वो आपको आई लिंक पे जो वीडियो दिखाई पड़ रहा ना उसमें ये छह प्रश्न मैंने बताया है, आप वहां से जाके इन छह प्रश्नों को देख लीजिएगा। अब हम बात यहां से करेंगे खंड स से, जो कि सबसे पहला प्रश्न है। देखिए ये दो नंबर का है तो दो नंबर के हिसाब से हम लोग प्रश्न लिखेंगे। क्या करा कि रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से प्राप्त निष्कर्ष लिखिए। तो आइए हम ध्यान से देखेंगे रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से प्राप्त निष्कर्ष। और मैं जैसे जैसे एग्जाम में लिखा जाता है प्यारे बच्चों वैसे ही लिखने का प्रयास करूंगा, जिससे कि आपको यह आसान रहे कि ऐसे ही एग्जाम में हमको भी लिखना है। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग कैसे, क्या निष्कर्ष निकला, वो बाद में लिखेंगे, पहले हम समझेंगे कि आखिर क्या है। ध्यान से देखना कि रदरफोर्ड ने क्या किया जानते हैं कि उन्होंने एक परमाणु ले लिया, क्या लिए? परमाणु लिए, और उस परमाणु पर उन्होंने अल्फा कण का क्या कराया? बमबारी कराया। अल्फा कणों का क्या कराया प्यारे बच्चों? बमबारी कराया। अल्फा कणों का क्या कराया? बमबारी कराया। मतलब जब किसी भी हाइड्रोजन पर उन्होंने क्या किया, अल्फा कणों का क्या कराया, बमबारी कराए, तो अल्फा कणों का बमबारी कराने के बाद अधिकांश कण, ज्यादा से ज्यादा, अधिक से अधिक अल्फा कण क्या हो गए, सीधे निकल गए। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, क्या हो गए, सीधे निकल गए। और कुछ अल्फा कण ऐसे थे जो कि प्रकीर्णित होकर, प्रकीर्णित होकर अपने मार्ग से क्या हो गए, विचलित हो गए, अपने मार्ग से क्या हो गए, विचलित हो गए। परंतु कुछ ऐसे भी प्यारे बच्चों, कुछ ऐसे भी अल्फा कण थे जो कि जो है क्या, जिस मार्ग से गए थे, जिस मार्ग से गए थे पुनः उसी मार्ग में क्या गए, वापस लौट आए। देखो आपको एक कर, एक ये ध्यान देना है, एक ये दो, ये दो अल्फा कण ऐसे हैं जो कि सीधे निकल गए हैं। तो इनसे यह निष्कर्ष निकलता है प्यारे बच्चों, इनसे यह निष्कर्ष निकलता है कि परमाणु का अधिकांश भाग खोखला होता है। परमाणु का आधा से ज्यादा, अधिक से अधिक भाग क्या होता है, खोखला होता है। इन दोनों से यह निष्कर्ष निकला था। और प्यारे बच्चों जो ये प्रकीर्णित हो गए थे, ये जो प्रकीर्णित हो गए थे, ये ध्यान से देखिए, ये जो प्रकीर्णित हो गए थे। इससे यह निष्कर्ष निकलता है, इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि परमाणु के अंदर कोई न कोई एक ऐसा विद्युत क्षेत्र है या कोई एक ऐसा धनावेश है जो कि इसको क्या कर रहा है, प्रतिकर्षित कर रहा है। आगे एक ये अल्फा कण था जो जिस मार्ग से गया था उसी मार्ग में लौट आया। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि परमाणु का जो पूरा धनावेश है, परमाणु का पूरा धनावेश वो परमाणु के केंद्र पर है और एक छोटे से भाग में स्थित है, जिसे हम क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं। जिसे हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, नाभिक कहते हैं। तो इन तीन, इन तीन कणों से, या हम कह सकते हैं अल्फा कणों की बमबारी कराने के बाद जो उन्होंने निष्कर्ष निकाला था वो निष्कर्ष हमने समझा दिया प्यारे बच्चों। अब आपको लिखना कैसे एग्जाम में वो ध्यान देना है। तो आइए हमने उसको लिख के रखा है प्यारे बच्चों, उसको हम समझते हैं कैसे लिखना है। तो प्यारे बच्चों जैसे क्या लिखना है, देखिए आपने क्या लिखा, हाँ, खंड स तैयार कर लिए। सबसे पहले ब्लैक पेन का उपयोग करते हुए आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे, खंड स लिखेंगे, ठीक। फिर प्रश्नोत्तर संख्या जो रहेगा, प्रश्नोत्तर संख्या तीन, ठीक। फिर आपकी हेडिंग क्या थी वो बनाना है, तो लिखेंगे रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग से निम्न निष्कर्ष निकले। हेडिंग आप बना लीजिएगा, रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से निष्कर्ष। तो लिखेंगे रदरफोर्ड के प्रकीर्णन के प्रयोग के दौरान निम्न निष्कर्ष निकले। सबसे पहला निष्कर्ष क्या था प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए। सबसे पहला निष्कर्ष था परमाणु का अधिकांश भाग खोखला होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं भैया, चक्कर लगाते रहते हैं। यही इनका सबसे पहला निष्कर्ष निकला था, मैंने अभी जस्ट बताया भी था। सेकंड उन्होंने क्या निकाला था, सेकंड उन्होंने बताया कि परमाणु का जो समस्त धनावेश होता है वो परमाणु के केंद्र में स्थित होता है, जिसे हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, नाभिक कहते हैं। इस प्रकार रदरफोर्ड ने अल्फा प्रकीर्णन के प्रयोग से जो निष्कर्ष निकाला था वो आपके सामने है। आप चाहो तो इसका क्या कर सकते हो, एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो प्यारे बच्चों तीसरे का जो ख नंबर है वो देखिए क्या करा, विद्युत चुंबकीय तरंगों की दो विशेषताएं लिखिए, इनके संचरण आरेख खींचकर विद्युत क्षेत्र एवं चुंबकीय क्षेत्र अवयव दिखाइए। एक बार सवाल आप पुनः देख सकते हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगों की दो विशेषताएं लिखना है प्यारे बच्चों, और इनके संचरण आरेख खींचकर विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र अवयव दिखाना है। तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहली बात, जो विद्युत चुंबकीय तरंग होता है उसकी दो विशेषताएं क्या होती हैं। सबसे पहली विशेषता होती है कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं वो अनुप्रस्थ प्रकृति की होती हैं। किस प्रकृति की होती है प्यारे बच्चों, अनुप्रस्थ प्रकृति की होती हैं, जो क्या कर सकती हैं, निर्वात में भी गमन कर सकती हैं, जो कि क्या कर सकती है, निर्वात में भी गमन कर सकती हैं। और इसकी जो दूसरी प्रॉपर्टी होती है, दूसरी प्रॉपर्टी ये होती है कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती है ना, वो आवेशित कणों के, आवेशित कणों के त्वरित द्वारा उत्पन्न होता है, आवेशित कणों के त्वरित द्वारा उत्पन्न होता है, या कह लिया जाए आवेशित कणों के दोलाय, दोलायमान के कारण होता है। दोलायमान का मतलब होता है प्यारे बच्चों कि ये कोई आवेशित कण हो गया, अगर ऐसे से वो बार बार ऐसे से कंपन कर रहा है ना, तो उसके कारण क्या उत्पन्न हो जाएगा, वैद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न हो जाता है। तो बहुत बढ़िया है, इस प्रकार हम इसकी विशेषता लिख सकते हैं। अगर मान लीजिए कभी कभार एकाग विशेषताएं आप भूल जाते हैं तो ध्यान देना, जो विद्युत क्षेत्र होता है, जो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती है ना, वो जिस दिशा में चलता है, जिस दिशा में क्या करता है चलता है। जैसे मैंने क्या कहा, ध्यान से देखना, मैं इसको साइड कर रहा हूं, मैं आपको यहां समझा रहा हूं। देखो सबसे पहले मैंने क्या कहा कि जैसे एक अक्ष बना लिए, एक हम लोगों ने क्या बनाया प्यारे बच्चों, एक अक्ष बनाया, एक जो है यक्स दिखा दिए, एक वाई दिखा दिए, ये यक्स एक्सिस हो गया, ये वाई हो गया, ये क्या हो गया, जेड हो गया। अगर मान लीजिए कि ये कोई आवेशित कण है, अगर वो इधर और इधर ऐसे करके इधर उधर, मतलब अगर ऐसे से अपने स्थान पे रहकर अपने स्थान पे ये स्थित रहता है, अपने स्थान पे रहकर ये इधर उधर क्या करता है, कंपन करता है, तो इसके कंपन के कारण क्या उत्पन्न हो जाता है, वैद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न हो जाता है। तो वही तो चीज मैं बता रहा हूं आपको, क्या बता रहा हूं प्यारे बच्चों, कि जो वैद्युत चुंबकीय तरंगें होती है वो आवेशित कणों के त्वरित होने के कारण या कणों के दोलायमान के कारण क्या होता है, उत्पन्न होता है। अब यहां पर इसकी सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या होती है, मैंने बताया कि ये जो तरंगे होती है ना, ये जो तरंगे होती हैं ये अनुप्रस्थ प्रकृति की होती हैं। अनुप्रस्थ प्रकृति मतलब अनुप्रस्थ तरंगे क्या होती हैं, वे तरंगे जो क्या होती हैं जानते हैं, वे तरंगे प्यारे बच्चों जो निर्वात में गमन करती, इसीलिए तो इन्हें कहा कि भाई ये अनुप्रस्थ प्रकृति की होती है। अगर अब आप ध्यान देना, आपको यहाँ पर क्या कहा है, उसी प्रश्न में पूछा था प्यारे बच्चों कि इनके आप चित्र बनाइए, संरेखित कीजिए और विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाइए। तो ध्यान से देखना, अब इसकी जो एक अगर मान लेते हैं कि ये आवेशित कण यहाँ था, फिर यहाँ था, फिर यहाँ था, फिर यहाँ पहुंच गया, मतलब यानी हम कह सकते हैं कि ये आवेशित कण के संचरण की दिशा है। ये लाइन किसको व्यक्त कर रहा है, संचरण की दिशा को व्यक्त कर रहा है। मतलब कहने का मतलब है एक्स अक्ष के ऊपर ये तरंगे धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ रही हैं। और ध्यान देना, ये जो जेड है प्यारे बच्चों, ये जो जेड है वो किसको व्यक्त कर रहा है, विद्युत क्षेत्र को। किसको व्यक्त कर रहा है, विद्युत क्षेत्र को। और जो वाई है वो किसको व्यक्त करे, चुंबकीय क्षेत्र के। तो इसकी खास प्रॉपर्टी क्या होती है जानते हो, इसकी खास बातें ये होती हैं कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं वो संचरण की दिशा के, संचरण की दिशा के क्या होती हैं, लंबवत होती हैं। और साथ में जो विद्युत क्षेत्र होता है और चुंबकीय क्षेत्र होता है, ये दोनों भी एक दूसरे के क्या होते हैं, लंबवत होते हैं। ये विद्युत क्षेत्र, जैसे अगर विद्युत क्षेत्र ई हो गया और ये चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र अगर मैं मान लूं ये लाइन, इस लाइन के पैरेलल, ऐसे करने का मतलब इस लाइन के क्या हो जाए पैरेलल, कुछ इस नुमा, इस लाइन के पैरेलल, तो जो ये ई और बी होंगे ये विद्युत क्षेत्र का अवयवी है, ये चुंबकीय क्षेत्र बी का, मतलब ई और बी संचरण की दिशा के क्या होते हैं, लंबवत होते हैं। तो इस प्रकार हम इसको लिखेंगे प्यारे बच्चों, किस प्रकार एग्जाम में लिखना वो हमने यहाँ पर लिखा, ध्यान से देखो क्या लिखा है।
कि ये तरंगे त्वरित एवं दोलायमान आवेशों से उत्पन्न होती हैं और ये जो तरंगे होती हैं अनुप्रस्थ होती हैं, जो निर्वात में भी चल सकती हैं। अब मैंने इसके लिए बना के रखा प्यारे बच्चों, ये मैंने कहा कि ये संचरण की दिशा है, ये किसकी दिशा है, संचरण मतलब जो तरंग, जो वैद्युत चुंबकीय तरंग है वो आगे की तरफ क्या हो रही, बढ़ रही है। और ये जो है, ये जो अवयव है, ये चुंबकीय क्षेत्र के अवयव हैं। ये किसके अवयव हैं प्यारे बच्चों, ये चुंबकीय क्षेत्र के क्या है, अवयव हैं। और ये विद्युत क्षेत्र के अवयव। ये देखिए, ये चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र ये एक दूसरे के क्या है, परस्पर लंबवत हैं, एक दूसरे के क्या है, परस्पर लंबवत है। इस प्रकार हम आगे भी बना सकते हैं, इसको आगे भी बढ़ा सकते हैं, अन्यथा यहाँ पर छोड़ देते हैं प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दो कंप्लीट होता है। आप चाहो तो इसका क्या कर सकते हो, एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम बात करते हैं दूसरे नंबर का ग नंबर प्रश्न। तो गाइस ध्यान से देखिएगा कि दूसरे का ग नंबर क्या कहता है कि प्रकाश के किन्हीं दो स्रोतों के मध्य, किन्हीं दो स्रोतों के मध्य 24 सेंटीमीटर की दूरी है। ज्ञात कीजिए कि 9 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाला कोई अभिसारी लेंस को कहां रखें, अभिसारी लेंस का मतलब उत्तल लेंस को कहां रखें ताकि दोनों स्रोतों के प्रतिबिंब एक ही बिंदु पर बने। तो ध्यान से समझना, सवाल बहुत बढ़िया है, बहुत मजेदार है, इनको हम और आसान तरीके से लगाने का प्रयास करेंगे। ध्यान से देखिए, चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। दिया क्या है पहले वो ध्यान से देखेंगे, वो लिखेंगे, जो जो दिया है पहले वो लिखेंगे। देखो सबसे पहले आपको दिया क्या है प्यारे बच्चों, वो आप देखिए, आपको दिया क्या है। मान लीजिए कि तीसरे का हम लोग कौन सा लगा रहे हैं, ग नंबर है ना। तो क्या है देखिए ध्यान से, क्या दिया है आपको, कह रहा है कि प्रकाश के किन्हीं दो स्रोतों के मध्य की जो 24 सेंटीमीटर दूरी, मैं मान लेता हूं कि ये एक रेखा मान लेते हैं, ठीक, यहां पर एक, एक बार ये मैंने मान लिया कि ये एक प्रकाश स्रोत है। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, मैंने इसको एक प्रकाश स्रोत नाम दिया है और एक प्रकाश स्रोत ये नाम दे दिए, ठीक। अब इनके बीच की जो दूरी है वो पहले से बोल रहे हैं कि 24 सेंटीमीटर है। इनके दोनों प्रकाश स्रोतों के बीच की जो दूरी है वो कितनी है, 24 सेंटीमीटर। अगर मैं इनको u1 नाम दूं, मतलब प्रकाश वस्तु की दूरी को u1 नाम दे दिए और इसको क्या नाम दूं, u2। अब कह रहा है कि दोनों, क्या कह रहा है कि इन दोनों प्रकाश स्रोतों के बीच में, इन दोनों प्रकाश स्रोतों से अभिसारी लेंस को कहां पर रखे कि वस्तु का जो प्रतिबिंब है एक ही जगह पर बने। मेन पॉइंट आपको यहां पकड़ना है कि एक ही जगह पर बने। अगर मैं मान लेता हूं प्यारे बच्चों, जो हमने लेंस रखा है वो लेंस हमने मान लेते हैं कि ये अभिसारी लेंस हमने यहां पर रख दिया, ये कोई बिंदु था जिस बिंदु पर हम लोगों ने एक अभिसारी लेंस रख दिया, ठीक, जिसको हम लोगों ने क्या कहा, अभिसारी या उत्तल लेंस। ध्यान से देखिएगा, अभिसारी या उत्तल लेंस, ध्यान से। अब मैं मानता हूं अगर इस लेंस की यहां से लेके यहां तक की दूरी x थी, यहां से लेके यहां तक की दूरी x थी, तो अगला प्यारे बच्चों ऑटोमेटिक हो जाएगा 24 माइनस एक्स, क्योंकि जो दूरी उधर होगी वो दूरी माइनस हो जाएगी यहां से यहां तक, ध्यान देना।
अब क्या कह रहा है, क्या कह रहा है प्रश्न अनुसार कि हमको लेंस को कहां पे रख दें कि इसका और इसका दोनों का प्रतिबिंब एक जगह बने, और इसकी फोकस दूरी आपको दी गई है, इसकी फोकस दूरी आपके प्रश्न में दिया है प्यारे बच्चों, देखिए कि 9 सेंटीमीटर, तो यानी इसकी जो फोकस दूरी 9 सेंटीमीटर। चलिए इसकी फोकस दूरी यानी f इक्वल टू कितना है, 9 सेंटीमीटर। आपको v प्रश्न मार्क है, v ज्ञात करना। चलो ज्ञात करते हैं। तो हम लेंस का सूत्र उपयोग करेंगे। किसका सूत्र उपयोग करेंगे प्यारे बच्चों, लेंस के सूत्र से। लेंस के सूत्र से क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। लेंस का सूत्र कहता है एक बटे वी माइनस एक बटे यू बराबर एक बटे एफ। हम वस्तु u1 के लिए बात करेंगे पहले। किसके लिए बात करेंगे प्यारे बच्चों, वस्तु u1 के लिए। साफ साफ आपको लिखना है बस, वस्तु u1 के लिए। तो वस्तु u1 के लिए क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, एक बटे वी, एक बटे वी, तो यहां जहां v है वो क्या हो जाएगा v1, क्योंकि वस्तु u1 की बात हो रही है। ध्यान से देखना। आगे क्या करा, माइनस, अगला क्या करा प्यारे बच्चों, u, u क्या है, u क्या है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए कितना है, 24 माइनस कितना x, तो u, u के स्थान पे क्या हो जाएगा u1, एक बटे क्या हो जाएगा u1 बराबर f, f का मान कितना है 9 है, कितना है प्यारे बच्चों 9 है। अब देखिए ये एक बटे आपका v1 यहाँ रहेगा, परंतु जो u1 का मान है वो कितना है 24 माइनस एक्स, तो 24 माइनस एक्स हो जाएगा बराबर एक बटे नौ। ध्यान से देखिए तो ये माइनस वाला अगर उधर जाए तो प्लस हो जाएगा, तो एक बटे we one बराबर एक बटे नौ प्लस एक बटे चौबीस माइनस एक्स हो जाएगा। समीकरण नंबर क्या बना देंगे, एक बना देंगे। अगला ध्यान से देखिए, अगला आपको क्या करा उसको ध्यान से समझिए। अगर हम यहीं पर बात कर ले दूसरे वस्तु के लिए, किसके लिए बात करते हैं, दूसरे वस्तु यानी U2 के लिए। किसके लिए बात करते हैं प्यारे बच्चों, U2 के लिए। तो आइए देखते हैं U2 के लिए। आपको ब्लैक मार्कर का, ब्लैक पेन का उपयोग नहीं करना प्यारे बच्चों, बीच में ध्यान देना है। तो U2 के लिए, तो U2 के लिए क्या करेंगे भाई, एक बटे वी जहां है वहीं पर क्या हो जाएगा V2 हो जाएगा, क्योंकि दूसरे वस्तु की बात हो रही है, इसकी प्रतिबिंब V2 हो जाएगा। एक बटे we to minus एक बटे यू, इस वाले सूत्र से हम लोग लगा रहे हैं प्यारे बच्चों, ध्यान देना आपको, माइनस एक बटे यू, तो यू के स्थान पे u2 हो जाएगा बराबर एक बटे एफ, तो एक बटे एफ का मान तो भाई नौ है क्योंकि लेंस वही है आपकी। अब ध्यान से देखो जो इसकी वैल्यू प्राप्त है वो रख दो, माइनस you to की वैल्यू इस बार यहां से लेके यहाँ you to है तो you to की वैल्यू एक्स है, तो एक बटे एक्स बराबर एक बटे नौ। ये माइनस वाला उधर जाता है तो क्या हो जाता है प्लस एक बटे we to बराबर क्या आ जाएगा एक बटे नौ प्लस एक बटे एक्स हो जाएगा। समीकरण नंबर क्या हो जाएगा दो। अब ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, यहां क्या बोल रहा था जानते हो, चूंकि जो प्रतिबिंब है वो एक जगह बनने के लिए बोल रहा, आपके प्रश्न में बोला है ना कि प्रतिबिंब एक जगह पे बने, तो प्रतिबिंब जब एक जगह पे बनने के लिए बोल रहा है तो चूंकि तब क्या लिख देंगे, चूंकि जो v1 है वो v2 के क्या है, बराबर है, और दोनों को मैं मान लेता हूं v, दोनों को क्या मान लेता हूं v। तो अगर मैं दोनों को v मान लूं, क्यों, क्योंकि वो कह रहा है कि दोनों का प्रतिबिंब एक ही जगह पर बने, तो भाई v1 v2 बराबर v, तो समीकरण एक के स्थान पे क्या हो जाएगा, यहाँ v हो जाएगा प्यारे बच्चों, तो एक बटे v यहाँ आ जाएगा, एक बटे v यहाँ आ जाएगा। ध्यान से देखना, जैसे ही हमने कंडीशन माना तो ये एक बटे we to के स्थान पे एक बटे वी हो जाएगा, यहाँ भी एक बटे वी हो जाएगा, तो समीकरण एक और दो का एक पक्ष बराबर हो जाएगा। जब एक पक्ष बराबर हो जाएगा तो दूसरा पक्ष भी बराबर हो जाएगा। अन्यथा हम यहाँ से लिख सकते हैं कि समीकरण एक व दो से क्या लिख देंगे, दो, ये पक्ष दोनों बराबर हो गए तो ये भी पक्ष बराबर हो जाएगा, एक बटे नौ प्लस एक बटे यक्स बराबर एक बटे नौ प्लस एक बटे चौबीस माइनस एक्स, ये ये कैंसिल हो जाएगा। अब आपके सामने क्या बचा प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना, थोड़ा बहुत बचा उसको हम यहीं पर समाप्त कर लेते हैं। देखिए क्या बच जाएगा अभी, एक बटे यक्स बचा है, ठीक, बराबर एक बटे चौबीस माइनस एक्स है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो x बराबर क्या आ जाएगा, चौबीस माइनस एक्स, माइनस एक्स इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस एक्स आ जाएगा, उधर आ जाएगा चौबीस, एक्स एक्स जोड़ के दो एक्स हो जाएगा, ये बराबर चौबीस, दो एक के दो, बारह दूनी चौबीस, एक्स बराबर बारह। मतलब कहने का मतलब है कि यहां से इसकी बारह दूरी हो और यहां से भी बारह होगा, यानी कहने का मतलब है प्यारे बच्चों कि अगर लेंस को हम अभिसारी लेंस को दोनों वस्तुओं के मध्य बिंदु पे रख दें, दोनों वस्तुओं से मध्य बिंदु पे रख दें, तो उन, उन दोनों वस्तुओं का प्रतिबिंब एक ही बिंदु पर बनेगा। इस प्रकार आपका तीसरे का ग नंबर कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो प्यारे बच्चों देखिए अगला प्रश्न क्या करा, घ नंबर क्या करा, देखिए 800 एंगस्ट्रॉन एवं 700 एंगस्ट्रॉन तरंग दैर्घ्य की पराबैंगनी किरणें जब हाइड्रोजन परमाणु पर उनकी मूल अवस्था पे डाली जाती है तो उनमें प्रकार उनसे क्रमशः एक दशमलव आठ इलेक्ट्रॉन वोल्ट तथा चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट गतिज ऊर्जा का इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है। तो प्लांक नियतांक का मान ज्ञात करना, मतलब h की वैल्यू फाइंड आउट करनी है आपको। तो बहुत ही आसान सवाल है, परंतु हम लोग इसको थोड़ा सा लॉन्ग तरीके से लगाएंगे क्योंकि जिसको आपको पूर्ण रूप से समझ में आ जाए प्यारे बच्चों, क्योंकि मुझे यही सवाल आपको नहीं बताना है। इस पे आधार पर अगर आपका सवाल पूछता तो आपको सारे सवाल आने चाहिए, बस ये सिद्धांत है। चलिए एक बार सवाल आपने देख लिया होगा, अब हम लोग चलेंगे हल करते हैं कि आखिर कैसे ये सवाल लगेगा। तो प्यारे बच्चों हम इसको इधर हटा दे रहे हैं। अब आपको पता है, अब जो जो चीजें आपको दी गई थी वो वो चीजें हम लिखने का प्रयास करते हैं। ध्यान से देखिए, सबसे पहला क्या दिया गया था कि भाई दो तरंग दैर्घ्य की प्रकाश किरणें, मतलब कहने का मतलब है कि एक मान लेते हैं कि पहले प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य था वो लैम्डा वन था, जो कि 800 एंगस्ट्रॉम था। कितना था? 800 एंगस्ट्रॉम, जिसे हम अगर मीटर में चेंज करें तो 800 गुणे दस घाते माइनस दस मीटर रख सकते हैं। एंगस्ट्रॉम को मीटर चेंज कर दीजिए। अब देखो दो पावर यहाँ से कम हो जाएगा तो इसे हम लिख देंगे आठ गुणे दस में से दो ठो कम हो जाएगा तो कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, दस घाते माइनस आठ मीटर। इसी प्रकार जो लैम्डा टू था, दूसरे का जो तरंग दैर्ध्य था वो 700 एंगस्ट्रॉम था, तो इनको चेंज करेंगे तो 700 गुणित दस घाते माइनस दस मीटर। अब यहाँ से दो कम हो जाएगा प्यारे बच्चों, कितना हो जाएगा सात गुणे दस घाते माइनस आठ, कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, सात गुणे दस घाते माइनस आठ मीटर। क्या आप इतनी बात समझ पा रहे हैं? क्या इतनी बातें आपकी क्या हो रही है प्यारे बच्चों, क्लियर हो रही है? चलिए ध्यान से देखिए, अब लैम्डा वन लैम्डा टू का मान क्लियर हो गया। आगे प्रश्न में आपसे क्या कर रहा था जानते हैं कि आपको आर की वैल्यू ज्ञात करनी है, परंतु कुछ और चीजें आपको दी गई थी। जैसे कि आपको क्या दिया गया था कि उनसे क्रमशः इलेक्ट्रॉन जो उत्सर्जित हो रहे थे उनकी गतिज ऊर्जा आपको दी गई थी। क्या दी गई थी प्यारे बच्चों? गतिज ऊर्जा। तो मान लेते हैं कि के वन, पहले की गतिज ऊर्जा के वन थी जो कि कितना था एक दशमलव आठ इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और दूसरे की गतिज ऊर्जा मैं मान लेता हूं प्यारे बच्चों क्या था जानते हैं, वो आपका दिया गया था चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट। चलिए अब आप यही सारी डेटा से लेकर हम हल करेंगे। तो प्यारे बच्चों हमने क्या पढ़ा था, आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण। आइंस्टीन ने क्या बताया था जानते हो कि जब हम किसी धातु के पृष्ठ पर ऊर्जा देते हैं तो धातु का दिया गया ऊर्जा दो भागों में बढ़ जाती है। एक तो उसको उत्सर्जन कराने में, जैसे हम लोग कार्यफलन कहते हैं, और एक तो उसकी गतिज ऊर्जा में व्यय हो जाती है। मतलब अगर हम बात करें तो आइंस्टीन के समीकरण से, आइंस्टीन के समीकरण से, तो प्यारे बच्चों आइंस्टीन का समीकरण कहता है कि एच सी अपान लैम्डा। अब आप कहेंगे सर मैंने तो ऐसा पढ़ा ही नहीं, चलो जो नहीं जो पढ़े हो वही बता रहे हैं। ई इक्वल टू क्या होता है, के प्लस फाई नॉट, मतलब दी गई जो ऊर्जा होती है वो गतिज ऊर्जा और कार्यफलन में व्यक्त हो जाती है। ठीक, ई को हम क्या लिखते हैं, एच सी बटे लैम्डा। के को क्या लिख रहे हैं भाई, अगर हम बात करेंगे ध्यान से देखिएगा, के को हम के ही लिख रहे हैं और प्लस फाई नॉट. अब आप समझे एच सी अपान लैम्डा कहाँ से आया। अब हम बात करें केवल पहले तरंग दैर्ध्य के लिए, किसके लिए बात करेंगे, पहले तरंग दैर्घ्य के लिए, अर्थात लैम्डा वन के लिए। ध्यान से देखिए तो लैम्डा वन के लिए अब क्या होगा फॉर्मूला, यहाँ जहाँ एच सी है वो रहेगा ही रहेगा, लैम्डा के स्थान पे लैम्डा वन हो जाएगा, के के स्थान पे के वन हो जाएगा और ये फाई नॉट आपका वही रहेगा। समीकरण नंबर नाम दे दिए एक।
चलो अगर आप वैल्यू रख दें तो, तो वैल्यू रखकर अगर समीकरण एक बनाए तो और अच्छा रहेगा। चलिए तो रख देते हैं एच सी बटे लैम्डा वन, ठीक, ध्यान से देखिए लैम्डा वन, के वन की वैल्यू, के वन की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों, एक दशमलव आठ इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ठीक, प्लस क्या कर दिए फाइव, समीकरण नंबर एक। इसी प्रकार अगर हम लैम्डा टू के लिए बात करें तो किसके लिए बात करें प्यारे बच्चों, लैम्डा टू के लिए क्या हो जाएगा, एच सी बटे लैम्डा वन के स्थान पे लैम्डा टू होगा, यहाँ जहाँ के वन था वहाँ के टू हो जाएगा और प्लस क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, ठीक, फाइव नॉट लगाते आइएगा। चलिए अब देखिए एच सी बटे क्या हो जाएगा लैम्डा टू ना, तो एच सी ध्यान से देखिए एच सी बटे लैम्डा टू, के टू का मान आपको दिया है, देखो कितना है चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट प्लस क्या हो जाएगा फाइव नॉट, समीकरण नंबर दो। देखिए क्या करते हैं कि हम कर क्या लेते हैं प्यारे बच्चों, जैसे मैंने कहा कि ये जो समीकरण दो है और जो समीकरण एक है अगर घटा दे तो, यानी समीकरण दो माइनस समीकरण एक, तो समीकरण दो क्या है, एच सी बटे lambda two minus S H C बटे लैम्डा वन। आप लोग इतना तो जानते होंगे प्यारे बच्चों की जो आपका जब समीकरण दो और एक घटाया जाता है या एक और दो को घटाएं तो एक पक्ष एक तरफ घटाया जाता है, सेकंड पक्ष एक तरफ घटाया जाता है, तो इस बात को ध्यान देना। अब देखो चार में से हम एक दशमलव आठ घटा देंगे तो एक दशमलव आठ जब घटाएंगे ना प्यारे बच्चों तो यहाँ दो दशमलव दो बचेगा, कितना बचेगा दो दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और ये फाइव नॉट और फाइव नॉट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा ऊपर से कॉमन क्या है प्यारे बच्चों, एच सी कॉमन है, तो यहाँ बचेगा one upon lambda one, one upon lambda two minus one upon lambda one, ठीक, इक्वल टू क्या आ जाएगा दो दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब मुझे यहाँ से एच चाहिए तो ध्यान से अगर देखें तो ये सी इधर चला जाएगा तो एच बराबर क्या आ जाएगा, या तो एक स्टेप और सॉल्व करके तब उधर भेजें, एच सी बराबर इन दोनों का अगर हम लस ले लें तो लस आएगा लैम्डा टू लैम्डा वन, इनका गुणा यहाँ हो जाएगा तो लैम्डा वन, इनका गुणा यहाँ कर देते हैं प्यारे बच्चों तो माइनस लैम्डा टू हो जाएगा, इक्वल टू क्या आ जाएगा दो दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ध्यान से देखिए अब क्या करना है कि मुझे केवल इस तरफ एच रखना है, बाकी सबको उधर लेके भेजना है बस। अब देखो ये और ये, ये lambda one minus lambda two ये गुणा में है, इधर जाएंगे भाग में हो जाएंगे, ये भाग में तो उधर जाएगा गुणा हो जाएगा, तो एच बराबर आ जाएगा दो दशमलव दो, इलेक्ट्रॉन को हटा रहे हैं प्यारे बच्चों, तो इलेक्ट्रॉन को हटा के एक दशमलव छह गुणित दस घाते माइनस उन्नीस रख रहे हैं, और क्या है लैम्डा वन लैम्डा टू, ठीक, पूरे के बटे कितना है भाई सी, पूरे के बटे सी गुणे कितना है lambda one minus lambda two. चलिए क्या करना है, वैल्यू रखना है, क्या रखना है प्यारे बच्चों, वैल्यू रखना है, तो h इक्वल टू क्या आ जाएगा दो दशमलव दो गुणे एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस। लैम्डा वन की वैल्यू आप भी आपने देखा था आठ गुणे दस घाते माइनस आठ, लैम्डा टू का भी मान वही था सात गुणे दस घाते माइनस आठ, ठीक, पूरे के बटे।
सी, सी की वैल्यू तो हम जानते हैं ना, तीन गुणे दस घाते कितना होता है, आठ होता है। सी की वैल्यू यही होती है ना प्यारे बच्चों कि तीन गुणे क्या होता है, दस घाते आठ होता है। Lambda one minus lambda two, तो लैम्डा वन कितना है भाई, आठ है, आठ है, और लैम्डा टू कितना है, सात है, ठीक। और जो दस घाते माइनस आठ था वो कॉमन हो गया, ठीक। ये चीज ये चीज कट जाएगा, आठ में से सात घटा देंगे तो एक आ जाएगा, और ऊपर सो ये आपके पास यही बचेगा दो दशमलव दो गुणे एक दशमलव छः, आठ सते कितना हो जाएगा छप्पन, तो यहाँ छप्पन लिख दिए, और आठ आठ सोलह और उन्नीस कितना हो जाएगा पैंतीस, तो दस के घाते माइनस पैंतीस हो जाएगा, ठीक। इस बात को ध्यान दीजिए, और पूरे के बटे केवल क्या बचा है, तीन बचा है। अब आप इन सबको हल करेंगे तो ध्यान से अगर देखिए इनका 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 गुणा करके और तीन से भाग देंगे तो छह दशमलव पाँच सात गुणित दस घाते माइनस चौंतीस आएगा। ये एच की वैल्यू आएगी जिसे हम प्लांक नियतांक कह रहे हैं, इसकी वैल्यू ये आएगी। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका जो है पहला ये जो कौन सा नंबर था, तीसरे का, हाँ तीसरे का घ नंबर था प्यारे बच्चों, वो कंप्लीट होता है। मैंने पूर्ण रूप से बता दिया। अब आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो प्यारे बच्चों, ये रहा हमने सामने कर दिया, आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक। तो प्यारे बच्चों इसी प्रश्न के साथ ये पूरा खंड स आपका समाप्त होता है। आपने आपने इसमें चार प्रश्न दिया था, हमने आपको चारों प्रश्न बता दिया प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि अभी तक आपको समझ में आया होगा। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया होगा तो सभी दोस्तों के पास वीडियो शेयर कर दीजिएगा प्यारे बच्चों। काफी मेहनत किया जाता है आप लोगों को बताने के लिए, आप लोगों को समझाने के लिए, जिससे आपका अच्छा मार्क आ सके प्यारे बच्चों। तो आपका फर्ज बनता है आप एक बार वीडियो को जबरदस्त दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए ध्यान से देखिए अगला प्रश्न, अगले खंड की शुरुआत हो रही प्यारे बच्चों। क्या करा है भाई, चार नंबर, चौथे नंबर का क नंबर है जो कि तीन नंबर का प्यारे बच्चों, जो कि बिल्कुल थ्योरी प्रश्न है। प्रकाश तरंगों के व्यतिकरण से आप क्या समझते हैं, व्यतिकरण की शर्तें लिखिए। प्रकाश तरंगों के व्यतिकरण से आप क्या समझते हैं और व्यतिकरण की क्या लिखना, शर्तें लिखना प्यारे बच्चों। तो हम बताएं व्यतिकरण क्या होता है प्यारे बच्चों। ये, ये मैंने आपको लिख के रखा है व्यतिकरण, ऐसा नहीं कि आपको व्यतिकरण नहीं है, आप लिखे हैं उससे डायरेक्ट समझाते हैं प्यारे बच्चों। ध्यान से देखिएगा क्या कहता है, आपको ऐसे ही एग्जाम में लिखना है। तो प्यारे बच्चों देखिए क्या कर रहा है, दिख रहा है ना, चलिए हाँ। तो प्रकाश का व्यतिकरण क्या कर रहा है, देखो जब समान आवृत्ति की दो प्रकाश तरंगे, समान आवृत्ति की दो प्रकाश तरंगे किसी माध्यम से एक ही दिशा में गमन करती है। मतलब कहने का मतलब है कि अगर आपके पास कोई ऐसा सोर्स है, किसी एक सोर्स से समान आवृत्ति की दो प्रकाश तरंगे निकल रही हैं, किसी भी एक स्रोत से दो समान आवृत्ति की दो प्रकाश तरंगे निकल रही हैं तो इनके अध्यारोपण के कारण इनकी तीव्रता में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है या तो वृद्धि हो जाती है। प्यारे बच्चों, इसी को हम व्यतिकरण कहते हैं। देखिए बहुत ही आसान भाषा में परिभाषा लिखा है, जब समान आवृत्ति की दो प्रकाश तरंगे किसी माध्यम से एक ही दिशा में गमन करती है तो उनके अध्यारोपण के कारण प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन हो जाता है। परिवर्तन होने का मतलब है प्यारे बच्चों कहीं ज्यादा हो जाता है, कहीं क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो यह घटना व्यतिकरण कहलाता है। और जहां पर तीव्रता क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है, वहां संपोषी व्यतिकरण होता है। जहां पर तीव्रता कम हो जाती है प्यारे बच्चों वो विनाशी व्यतिकरण होता है। अब आगे क्या करा भाई, अगले प्र, उसी प्रश्न में पूछा था व्यतिकरण का शर्त, तो इसी परिभाषा में ही व्यतिकरण का शर्त आपका छुपा हुआ। जैसे कि जैसे कि प्यारे बच्चों पहला करा समान आवृत्ति, मतलब व्यतिकरण के लिए सबसे पहला शर्त है कि समान आवृत्ति की प्रकाश तरंगे होनी चाहिए, समान आवृत्ति की तरंगे होनी चाहिए और एक ही माध्यम से भी निकलना चाहिए, एक ही स्रोत से भी निकलना चाहिए। तो आइए देखिए क्या क्या शर्तें दिए गए हैं, ध्यान से देखिए क्या करा कि भाई दोनों तरंगों की आवृत्ति समान होनी चाहिए। ये देखिए फर्स्ट पॉइंट मैंने जो बोला आपके डेफिनेशन में ही छुपा था, दोनों तरंगों की फ्रीक्वेंसी सेम टू सेम होनी चाहिए। अगर फ्रीक्वेंसी अलग है तो व्यतिकरण की घटना नहीं घटित होगी प्यारे बच्चों। आगे सेकंड नंबर क्या करा कि दोनों तरंगों का आयाम समान होना चाहिए। भाई जो दोनों तरंगे हैं उनकी एम्पलीट्यूड जो होती है, उनकी आयाम जो होता है प्यारे बच्चों वो समान होना चाहिए। और थर्ड पोर्शन क्या है कि दोनों तरंगे एक ही दिशा में गमन करनी चाहिए, एक ही दिशा में चलनी चाहिए। ये नहीं कि एक इधर जा रहा है एक उधर जा रहा है, मतलब अपोजिट जाने पे या एक दूसरे से अपोजिट दिशा में जाने पे कभी भी तरंग व्यतिकरण की घटना घटित नहीं होगी। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका खंड द का प्रश्न उत्तर संख्या चार का क नंबर प्रश्न कंप्लीट होता है, जो कि थ्योरी प्रश्न है। अगर आप इन सब की जो क्लासें हैं लेना चाहते हैं या देखना चाहते हैं कैसे हो रहा है क्या नहीं, तो सारी क्लासें हमने पढ़ा के रखा है प्यारे बच्चों, आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल पे है, आप वहां जाके अटेंड कर सकते हैं। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बातें करेंगे अगले प्रश्न की। प्यारे बच्चों देखिए चौथे का ख नंबर क्या करा है, एक प्रसारण केंद्र से 300 मीटर तरंग दैर्घ्य वाली तरंग प्रसारित हो रही है, प्रसारित की जाती है, प्रसारित की जाती है। एक 2.4 माइक्रोफैराड धारिता वाला संधारित्र उपलब्ध है। अनुनादी परिपथ के लिए आवश्यक कुंडली का प्रेरकत्व की परिकलन कीजिए। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिए, तीन नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया। आइए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले जो जो दिया गया है वो चीजें हम लिख लेते हैं, आपको दिख रहा होगा, उम्मीद है कि आपको सारी चीजें दिख रही होंगी। चलिए ध्यान से देखिए, तो बात करते हैं भाई चौथे के ख नंबर का, चौथे का ख नंबर ना, ध्यान से देखिए। सबसे पहले यहाँ क्या दिया, प्रसारण केंद्र से 300 मीटर तरंग दैर्घ्य, मतलब लैम्डा दिया है, लैम्डा की वैल्यू कितनी है, 300 मीटर दिया। ठीक, आगे करा तरंग प्रसारित की जा रही एक दो दशमलव चार माइक्रोफैराड, मतलब सी दिया है।
सी कितना है प्यारे बच्चों, कैपिटल सी है, कैपिटल सी मैं बात संधारित्र की धारिता जिसे कहते हैं, कितना दिया प्यारे बच्चों, दो दशमलव चार माइक्रोफैरेड। तो माइक्रोफैरेड को फैरेड में बदलेंगे तो भाई दो दशमलव चार, माइक्रो को फैरेड में बदलते हैं तो दस घाती माइनस छह का मल्टीप्लाई कर देते हैं, बदल गया सी। आगे क्या करा कि भाई अनुनादी परिपथ के लिए आवश्यक कुंडली के प्रेरकत्व की गणना करना, मतलब एल ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है पहले बच्चों, एल ज्ञात करना है। चलिए हम एल ज्ञात कर लेंगे, बिल्कुल एल ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले अगर मुझे एक बात पता होना चाहिए प्यारे बच्चों कि मुझे एल ज्ञात करने के लिए एफ की जरूरत पड़ेगी। कैसे? क्योंकि अनुनादी परिपथ के लिए या अनुनादी आवृत्ति की बात करें तो हमने पढ़ा के रखा प्यारे बच्चों, ये सारे डेरिवेशन भी कराए हैं। तो अनुनादी जो आवृत्ति होती है वो होती है F equal to one upon two pi under root में एल सी होता है। तो देखो एफ होगा तभी तो आप ज्ञात कर पाओगे ना सबको। तो चलिए ज्ञात करेंगे, एफ पहले ज्ञात कर लेते हैं, ये समीकरण नंबर एक बना लेते हैं, ध्यान देना। अब एफ कैसे ज्ञात करेंगे भाई, हमारे पास एक फार्मूला होता है प्यारे बच्चों कि एफ इक्वल टू क्या होता है, C upon lambda, C upon lambda. अब आप सोच रहे होंगे कि ये सी नहीं, ये सी नहीं है प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमको क्या रखना है, ये सी प्रकाश की चाल है, ये सी क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पर प्रकाश की क्या होने वाली है, चाल होने वाली। तो भैया ये सी तीन गुणे दस घाते आठ है और लैम्डा, लैम्डा का मान आपके पास है तीन सौ, ठीक। ये तीन से क्या, ये देखिए ये दो जीरो, ये दो पावर कम कर देगा, तीन से तीन कट जाएगा, मतलब मिला जुला के यहाँ दस घाते छह आएगा हर्ट्ज। एफ की वैल्यू दस घाते छह हर्ट्ज आई। क्या आपकी इतनी बात क्लियर हुई? अब एफ हमारे पास है तो हम आराम से ये एल को ज्ञात कर सकते हैं जो यहाँ बैठे हुए हैं। चलिए रखते हैं। एफ की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों, पहले मैं क्या करता हूं जानते हो, पहले फार्मूले को अच्छे तरीके से अच्छे रूप में ला रहा हूं। टू पाई अंडर रूट कितना एल सी है, ठीक। अब मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूं प्यारे बच्चों, क्या आ जाएगा एफ गुणे टू पाई अंडर रूट में कितना है एल सी बराबर एक, ठीक। अब मुझे केवल यहाँ ये चाहिए एल, तो सबसे पहले हम इन सबको उधर कर देते हैं, इन सबको क्या कर देते हैं उधर, तो भाई L C equal to under root L C equal to कितना आ जाएगा एक बटे एफ गुणे टू पाई। आप यहाँ समझिए कि ये सारी चीज गुणा में थी, ये इधर आ गई भाग में गई, ये अंडर रूट हटाना है तो भाई दोनों तरफ क्या कर देंगे वर्ग, दोनों तरफ वर्ग करने पर जैसे ही वर्ग करेंगे तो ये अंडर रूट हट जाएगा, क्योंकि अंडर रूट पे वर्ग का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, अंडर रूट हट जाता है। ये एफ का वर्ग हो जाएगा एफ स्क्वायर और टू पाई का वर्ग हो जाएगा फोर पाई, क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों फोर पाई स्क्वायर हो जाएगा। कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, देखिए तो दो दूनी चार, क्या हो जाएगा, चार पाई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, चार पाई स्क्वायर। अब हम करते क्या है, ध्यान से देखिएगा कि मुझे L चाहिए तो ये C भी इधर आ जाएगा, तो C इधर गुणा में तो इधर आ जाएगा भाग में, तो L इक्वल टू कितना आ जाएगा, एक बटे F square into four pi square into क्या आ जाएगा C। आइए केवल वैल्यू रखते हैं बस, एक बटे F, F की वैल्यू कितनी है, देखो F की वैल्यू अभी आपने निकाला दस घाते छह, तो भाई दस घाते छह का स्क्वायर कर देंगे गुणे फोर, पाई की वैल्यू कितनी है तीन दशमलव एक चार का स्क्वायर, और सी, सी ये कैपिटल सी है, कैपिटल सी, कैपिटल सी की वैल्यू यहाँ है दो दशमलव चार गुणे दस घाते माइनस छह, ठीक। क्या यहाँ तक आपको क्लियर हुई? आइए इनको हम हल करते हैं प्यारे बच्चों। देखिए क्या करा, एक बटे दस घाते छह, छह दूनी बारह, तो यहाँ आ जाएगा दस घाते बारह गुणे कितना चार, तीन दशमलव एक चार का आपको दो बार गुणा करना है प्यारे बच्चों, गुणा कीजिएगा जरा सा अपनी तरफ से, और दो दशमलव चार गुणे दस घाते माइनस छह, बारह में से छह घट जाएगा और आप इनका गुणा करके एक में डिवाइड कर दीजिएगा प्यारे बच्चों, तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो आपके पास कितना आ जाएगा जानते हैं, कितना आएगा प्यारे बच्चों, जीरो दशमलव जीरो जीरो दो, जीरो दशमलव जीरो दो छह पाँच दस घाते माइनस दो। या तो आप कहिए तो कैलकुलेट कीजिएगा प्यारे बच्चों, कैलकुलेट करने के बाद जो आपका यहाँ आंसर है ना वही आंसर प्राप्त हो जाएगा। कितना प्राप्त होगा, आंसर प्राप्त होगा L इक्वल टू जीरो दशमलव जीरो एक गुणे दस घाते माइनस छह हेनरी, ये आपको मिलेगा। आप इसको कैलकुलेट कीजिएगा, इसको हल करने पर आपको ये आंसर प्राप्त होगा प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका कौन सा प्रश्न कंप्लीट होता है जानते हैं, आपका कौन सा प्रश्न कंप्लीट होता है, चौथे का जो है आपका ख नंबर क्या होता है, कंप्लीट होता है। आप चाहो तो इसका एक क्या ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो, लीजिए। अब गाइस हम बात करते हैं चौथे का ग नंबर। ग नंबर क्या कर रहा है, ध्यान से देखिए, विद्युत परिपथ संबंधी किरचॉफ का क्या लिखना है, नियम लिखना है प्यारे बच्चों। तो ये भी तीन नंबर का सबसे इजी प्रश्न पूछा है। देखिए क्या कहता है, किरचॉफ के आपके दो नियम है प्यारे बच्चों। सबसे प्रथम नियम क्या कहता है कि किसी भी संधि पर जो मिलने वाली धाराओं का जो बीजगणितीय योग होता है वो क्या होता है, शून्य होता है। वो कैसे समझिए, मतलब कहने का मतलब होता है, जैसे मैंने ये क्या, ये कोई संधि मान लिया, ये क्या मान लिया, संधि। संधि के, संधि पे जितनी भी धाराएं मिलेंगी, संधि पर जितनी भी धाराएं मिलेंगी, सभी धाराओं का जो बीजगणितीय योग होता है क्या होता है, शून्य होता है। जैसे मैंने कहा कि इसका नाम आई वन, इसका नाम आई टू, इसका नाम आई थ्री, इसका नाम आई फोर, इसका नाम आई फाइव। इन चारों का जो पांचों का योग होगा I one plus I two plus I three plus I four plus I five equal to क्या होगा, जीरो। तो ये किरचॉफ का प्रथम नियम था। किरचॉफ का क्या प्रथम नियम था प्यारे बच्चों, कि किसी भी संधि पर, मतलब ये एक संधि हो गई, ये पी, पी क्या है भैया, एक संधि, मतलब किसी भी ज्वाइंट, किसी भी संधि पर, किसी भी जंक्शन पर जो धाराएं मिलती है ना, उन धाराओं का बीजगणितीय योग क्या होता है प्यारे बच्चों, शून्य होता है। यही चीज ये बोल रहे थे। इतनी बातें आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों।
इतनी बात है। तो ये किरचॉफ का पहला नियम था। सेकंड लॉ क्या कहता था? सेकंड लॉ ये कहता है कि जैसे कि summation I R equal to summation E, ये है प्यारे बच्चों, इसका जो सारी क्लास है ना वो आपको उपलब्ध है क्लास, वहां जाके देख लीजिएगा। देखिए क्या करा, समेशन आई आर बराबर समेशन ई, मतलब कहता है कि कोई बंद पास हो, कोई बंद लूप हो, बंद क्या हो, लूप हो, व्हीट स्टोन सेट में देखने को मिलता है, तो कोई बंद लूप हो और उसमें कोई परिवर्तन न किया जाए, किसी बंद लूप में कोई परिवर्तन न किया जाए, तो उसमें बहने वाली धारा, उसमें बहने वाली धारा और प्रतिरोधों का गुणनफल, प्रतिरोधों का गुणनफल का योग परिपथ में लगाए गए कुल विद्युत वाहक बल ई के क्या होता है, बराबर होता है। इसको हमने लिख के रखा है प्यारे बच्चों, आप यहां से देखिए इसको पढ़ सकते हैं। देखिए क्या कर रहा है किरचॉफ का आपका प्रथम नियम क्या कहता है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए, कह रहा है कि किसी संधि पर मिलने वाली धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य होता है, summation I equal to zero. मतलब संधि पे जितनी धाराएं आती हैं उतनी धाराएं जाती भी हैं, यही कहने का मतलब संधि से आने वाली धारा और जाने वाली धारा दोनों बराबर, इसलिए तो शून्य होता है। किरचॉफ का द्वितीय नियम क्या कहता है पहले बच्चों, द्वितीय नियम कह रहा है कि किसी बंद पास, मतलब बंद पास का मतलब होता है कि वो कहीं पर खुला ना हो प्यारे बच्चों, किसी बंद पास में कोई परिवर्तन ना करे तो पास में बहने वाली लूप में बहने वाली जो धारा आई होती है और संगत प्रतिरोधों का गुणनफल, संगत प्रतिरोधों का गुणनफल का योग, गुणनफल का योग और परिपथ में लगे सेलों के कुल विद्युत वाहक बल ई के क्या होता है, बराबर होता है। अर्थात हम कह सकते हैं summation I R equal to summation E. ये है किरचॉफ का द्वितीय नियम। प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका ग नंबर भी कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बातें करते हैं आगे की प्रश्नों की। बच्चों अब देखिए आपका जो ग नंबर है वो आपसे क्या कर रहा है कि नहीं, यहाँ, यहाँ ग नंबर, यहाँ ग नंबर, यहाँ देखिए ग, ग हो गया ना प्यारे बच्चों, घ नंबर, घ नंबर क्या कर रहा है कि एल लंबाई की एक तांबे की छड़ है, एल लंबाई की एक तांबे की छड़ है, बी तीव्रता के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में ओमेगा कोणीय वेग से एक सिरे के परितः घूर्णन कर रही है, तो सिद्ध कीजिए कि छड़ के सिरों पर प्रेरित विद्युत वाहक बल E इक्वल टू एक बटे दो ओमेगा बी एल स्क्वायर है। प्यारे बच्चों ये जो प्रश्न है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला प्रश्न है, ध्यान से समझना इसको, ठीक। तो प्रश्न आपने देख लिया ना, चलिए अब हम बात करते हैं। प्यारे बच्चों जो जो चीजें वो कह रहा है वही वही चीज हम लोग करेंगे। देखिए क्या कह रहा है, जो चीजें वो कह रहा है, प्रश्न आपको दिख रहा है प्यारे बच्चों, प्रश्न आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है? चलो थोड़ी सा हम और प्रयास करते हैं।
चलिए अब दिख रहा होगा, ध्यान से देखना। क्या करा है कि एल लंबाई की एक तांबे की छड़ है जो कि एक बी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता में रखा गया। तो पहले प्यारे बच्चों हम क्या करते हैं कि भाई ऐसा करते हैं कि ये मान लेते हैं कि ये कोई एल लंबाई का क्या रखा गया, चालक रखा गया। एल लंबाई का कोई तांबे का छड़ है, ये मान लेते हैं कि एल लंबाई की कोई तांबे की क्या हो गई, छड़ हो गई। इसकी लंबाई एल मान लिए प्यारे बच्चों। चलो तांबे की लंबाई एल माना, तांबे की लंबाई क्या एल है, जो कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में क्या है रखा, जो कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में क्या किया गया, रखा गया है। चलिए ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी में रखा गया, ध्यान से देखिए यही चीज है ना। आगे करा कि ये जो है एक अक्ष के परितः ओमेगा वेग से क्या कर रहा है, घूर्णन कर रहा है। एक अक्ष पे ये बंधा है और ये प्यारे बच्चों ओमेगा वेग से, ये ओमेगा वेग से, ये जो तांबे का छड़ है ना, ये ऐसे जैसे ये बना हुआ है, ये एक जगह फिक्स है ना प्यारे बच्चों। अब ये क्या कर रहा है, ऐसे ओमेगा वेग से क्या कर रहा है, घूर्णन कर रहा है। ओमेगा वेग से क्या कर रहा है, घूर्णन कर रहा है। तो ओमेगा वेग से घूर्णन कर रहा है। आगे करा कि सिद्ध कीजिए कि E equal to half omega B L square, ये प्रूफ करना था। तो ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों, अगर इस तांबे के छड़ का अगर हम मान ले सेंटर ऑफ मास ये है, इस तांबे की छड़ की जो है सेंटर ऑफ मास ये है, तो अगर मैं कहूं इस सेंटर ऑफ मास पे इस वेग क्या होगा, सेंटर ऑफ मास पे वेग क्या होगा, यानी VCM की बात करूं, किसकी बात करूं, VCM की। तो सेंटर ऑफ मास पे जो VCM होता है वो क्या होता है, तो प्यारे बच्चों आपको यहाँ ये समझना है, जैसे मैंने कहा कि ये मध्य बिंदु है, ये सेंटर ऑफ मास है, तो ये जो लंबाई है वो बट जाएगी, एल बटे दो इधर हो जाएगा, एल का आधा हो जाएगा ना, और एल बटे दो इधर हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो सेंटर ऑफ मास पे जो है इसका वेग क्या होगा, सेंटर ऑफ मास पे वेग जो होगा प्यारे बच्चों, सेंटर ऑफ मास का जो वेग होगा वो कितना होगा, ध्यान से देखिएगा, वो होगा ओमेगा, यानी वेग कोणीय वेग गुणे आधी लंबाई, छड़ की आधी लंबाई, यानी एल बटे दो। तो हम कह सकते हैं कि द्रव्यमान केंद्र पर, द्रव्यमान केंद्र पर जो छड़ का वेग होगा या कण का जो वेग है वो VCM equal to omega गुणे एल बटे दो है। तो क्या ज्ञात करना था, अब ध्यान से देखो, ये जब भी कोई चालक चुंबकीय क्षेत्र में क्या करता है, घूर्णन करता है, तो उसमें विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। तो जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा वही तुमको ज्ञात करना है। तो चलिए ज्ञात करते प्यारे बच्चों, तो ध्यान से देखिए, जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ, तो अब प्रश्न को हम हटा दे रहे हैं, तो जो आपको करना वही ध्यान देना, ठीक। तो क्या है, विद्युत वाहक बल ज्ञात करना। विद्युत वाहक बल ज्ञात करने के लिए फार्मूला क्या होता है कि भाई प्रेरित विद्युत वाहक बल E इक्वल टू क्या होता है, V, क्या होता है प्यारे बच्चों, V। तो यहाँ VCM हो जाएगा इंटू क्या हो जाएगा, VCM into क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र इंटू चालक की लंबाई होती है, ठीक। अब VCM की वैल्यू आपने निकाला, क्या निकाला प्यारे बच्चों, ओमेगा।
गुणे एल बटे दो, और ये कितना है, वी है और ये एल है, ठीक। आगे पीछे करते हैं, ओमेगा आगे कर लिए, बी को भी आगे कर दिए, एल का गुणा एल से कर दिए तो एल स्क्वायर बटे दो हो गया, एक बटे दो को हम आगे कर देते हैं तो भाई ओमेगा बी एल स्क्वायर आ जाएगा, और यही आपको प्रूफ करने के लिए कह रहा था। अब आप सोच रहे होंगे कि इतना सरल प्रश्न है, कहाँ से कैसे आ गया प्यारे बच्चों। तो यही है कि फिजिक्स का पेपर कभी हार्ड होता ही नहीं, केवल आपको समझना रहता है प्यारे बच्चों, ठीक। इस प्रकार आपका ये प्रश्न कंप्लीट होता है। आप चाहो तो इसका क्या कर लो, एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम बात करेंगे अगले प्रश्न की जो आपके आगे के प्रश्न है। तो प्यारे बच्चों देखिए आपका अंगा नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या है, इसके नियम लिखिए। तो प्यारे बच्चों आइए हम समझते हैं प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या होता है। हमने इसको भी पढ़ा के रखा है, इसका भी वीडियो आपके क्लास पे है प्यारे बच्चों, यू, आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल पे सभी क्लासें उपलब्ध हैं। आप चाहो तो डिटेल में जानकारी लेना है तो आप जाके वहां देख सकते हैं। चलिए तो इस इनको हटा देते हैं क्योंकि इनका काम खत्म हो चुका है। बोल रहे हैं प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या है, अंगा नंबर प्रश्न है, तो थोड़ा सा कम स्पेस में हो जाएगा। देखिए प्रकाश वैद्युत प्रभाव समझने का प्रयास कीजिए कि जैसे ये कोई धातु का चादर हो गया, ये कोई धातु हो गया, ये कोई धातु हो गए, और क्या होता है कि जब किसी धातु के टुकड़े पर, जब किसी धातु के टुकड़े पे प्रकाश किरणें क्या कराई जाती हैं, आपतित कराई जाती हैं। जब किसी धातु के टुकड़े पे प्रकाश किरणें आपतित कराई जाती हैं तो इस धातु के टुकड़े से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने लगता है। इस धातु के टुकड़े से इलेक्ट्रॉन क्या करने लगता है, बाहर निकलने लगता है। इस घटना को हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। मतलब कहने का मतलब है कि जब हम किसी धातु पे प्रकाश किरणें आपतित कराते हैं तो उस धातु से इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ निकलने लगता है, यह घटना प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है। अब ध्यान से देखिएगा, अब हमारी बातें क्या आती है प्यारे बच्चों, प्रकाश विद्युत प्रभाव तो हो गए, उसी में पूछा था भाई प्रकाश विद्युत प्रभाव का नियम लिखिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव का नियम। अगर मैं बताऊं प्यारे बच्चों इसका जो फर्स्ट नियम है वो ध्यान से देखिएगा। इसका जो फर्स्ट नियम है, ये जो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन है, जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं वो आपतित प्रकाश की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होते हैं। अर्थात जितनी तेजी से इस धातु पे हम प्रकाश गिराएंगे उतनी तेजी से इससे इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ क्या हो जाएगा, निकल जाएगा। प्यारे बच्चों तो यही तो करें कि भाई जितनी तेजी से प्रकाश गिराया जाएगा उतनी तेजी से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होगा। यानी कहने का मतलब है, पहला नियम है कि धातु के पृष्ठ से उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉन प्रकाश की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होते हैं। सॉरी, तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होते हैं या प्रकाश की मात्रा। ठीक प्यारे बच्चों तो ध्यान से देखिएगा, जो ये उत्सर्जित होने वाले प्रकाश है ना, सॉरी उत्सर्जित होने वाले जो इलेक्ट्रॉन है वो प्रकाश की आवृत्ति के अनुक्रमानुपाती होता है, प्रकाश की आवृत्ति के अनुक्रमानुपाती होता है। अब जो सेकंड है, सेकंड क्या है, जैसे मैंने माना कि इसकी आवृत्ति दस घाते छह हर्ट्ज है, दस घाते छह हर्ट्ज है। अब मैं जो प्रकाश आपतित करा रहा हूं उसकी आवृत्ति दस घाते चार हर्ट्ज है।
तो प्यारे बच्चों ध्यान से समझना, ये जो दस घाते चार हर्ट्ज है ये इससे कम है, अर्थात इससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन नहीं होगा। और ये इसकी देहली आवृत्ति होती है। कौन सी होती है प्यारे बच्चों? देहली आवृत्ति। तो मैं बताऊं आपको, यानी कहने का मतलब है सेकेंड लॉ ये कह रहा है कि हर एक धातु की देहली आवृत्ति होती है, देहली आवृत्ति से ज्यादा अगर आवृत्ति का प्रकाश हम आपतित कराएंगे तो ही इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होगा, अन्यथा नहीं होगा। जब तक हम दस घाते सात हर्ट्ज, दस घाते आठ हर्ट्ज इस पे प्रकाश नहीं डालेंगे तब तक इस धातु से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन नहीं होगा, क्योंकि इसका जो देहली आवृत्ति है दस घाते छह हर्ट्ज है। यही है प्यारे बच्चों प्रकाश वैद्युत प्रभाव का नियम। प्रकाश वैद्युत प्रभाव किसे कहते हैं, आइए हमने इसको लिखा है, आप देखिए कैसे आपको लिखना है एग्जाम में, वो ध्यान देना है, ठीक। प्यारे बच्चों अंग नंबर है, देखिए प्रकाश विद्युत प्रभाव हेडिंग लिखना है, फिर क्या लिखना है, जब किसी धातु के पृष्ठ पर उच्च आवृत्ति का प्रकाश गिराया जाता है या आपतित कराया जाए तो पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होने लगता है, यह घटना प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है। प्यारे बच्चों जो हमने समझाया वही चीजें मैंने यहाँ लिखा है एकदम आसान भाषा में, जिससे कि आपको याद भी हो जाए। फिर प्रकाश विद्युत प्रभाव का नियम क्या कहता है, सबसे पहला कि धातु के पृष्ठ से उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपतित प्रकाश की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होता है। मतलब मैंने बोला कि जितनी तेजी से जितनी तेजी से उस धातु के पृष्ठ पे प्रकाश गिराया जाएगा उतनी तेजी से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होगा। यही बोला कि धातु के पृष्ठ से उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपतित प्रकाश की तीव्रता की क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। सेकेंड लॉ क्या कहता है प्यारे बच्चों, सेकेंड लॉ कह रहा है कि किसी भी धातु के पृष्ठ के लिए, किसी भी धातु के लिए आपतित विकिरण की न्यूनतम आवृत्ति होती है जिसके नीचे इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन नहीं होता, जिसे देहली आवृत्ति कहते हैं प्यारे बच्चों। मतलब मैंने ये भी तो आपको समझाया, मैंने कहा हर एक धातु की देहली आवृत्ति होती है, अगर उससे कम आवृत्ति का प्रकाश आपतित कराते हैं तो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन नहीं होता, अगर उससे ज्यादा हम आपतित कराएंगे तो ही इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होगा प्यारे बच्चों। आगे थर्ड नियम क्या कहता है, उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा प्रकाश की आवृत्ति पर निर्भर नहीं करता, प्रकाश के आवृत्ति पे निर्भर करता है, न कि तीव्रता पर। प्यारे बच्चों मतलब कहने का मतलब है कि जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होता है उसकी गतिज ऊर्जा वो प्रकाश के आवृत्ति पे निर्भर करता है, प्रकाश की तीव्रता पे निर्भर नहीं करता। आप इसका चाहो तो एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे की प्रश्न को कंटिन्यू करने वाले हैं। तो गाइज इस प्रकार आपका खंड द भी समाप्त हो जाता है। खंड द का जो अब अगला जो मतलब करने का मतलब प्रश्नोत्तर संख्या चार आपका समाप्त हो रहा है। प्रश्नोत्तर संख्या पांच, पांच का क नंबर कह रहा है प्यारे बच्चों कि ट्रांसफार्मर क्या है, इसकी संरचना के बारे में लिखिए। तो प्यारे बच्चों, ट्रांसफार्मर मैंने पढ़ा के रखा है, इसलिए मैंने इसके बारे में इस प्रश्न को बताना नहीं समझा, परंतु थोड़ी बहुत जानकारी हम जरूर लेंगे कि ट्रांसफार्मर क्या होता है। प्यारे बच्चों, ट्रांसफार्मर एक प्रकार का ऐसा यंत्र होता है जिसकी सहायता से हम लोग वोल्टेज को परिवर्तित करते हैं, मतलब उच्च वोल्टेज को निम्न वोल्टेज में, निम्न वोल्टेज को उच्च वोल्टेज में परिवर्तित कर सकते हैं। ट्रांसफार्मर आपका दो प्रकार का होता है, एक उच्चाई होता है, एक अपचाई होता है, तमाम प्रकार का। तो इसकी सारी डिटेल जानकारी प्यारे बच्चों आपके जो है प्यारे से यूट्यूब चैनल पे है, तो इसका जो लिंक है वो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में पांचवें लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा प्यारे बच्चों। वहां पर आपको लिख के आएगा, मतलब पांचवे का क नंबर, पांचवे का क नंबर, या तो आप क्रम से देख लीजिएगा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा प्यारे बच्चों। या तो अगर आप वहां से न जा पाओ तो आपको प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो प्यारे बच्चों ट्रांसफार्मर, तो वहां से जाके देख लीजिएगा। अब उम्मीद है कि आपको वहां अच्छे से समझाया भी गया है। अगर आपने देखा होगा तो अच्छी बात है, नहीं देखा होगा तब मैं बोल रहा हूँ। अब हम बातें करेंगे पांचवें का ख नंबर। क्या करा कि दो गुणे दस घाते माइनस दस मीटर त्रिज्या का एक वृत्ताकार मार्ग है, उस पे एक इलेक्ट्रॉन इतने वेग से एक समान चाल से चक्कर लगा रहा है, तो भाई वृत्ताकार मार्ग के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की गणना करना, जो कि तीन नंबर का पूछा प्यारे बच्चों। बहुत ही लाजवाब और बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है, ध्यान से देखिए। ठीक, ध्यान से देखिए कौन सा नंबर था प्यारे बच्चों प्रश्न? प्रश्न आपका था पांचवे का ख नंबर। ठीक, तो ध्यान देखिए पांचवे का ख नंबर क्या था भाई, कह रहा था कि दो गुणे दस घाते माइनस दस मीटर त्रिज्या, मतलब त्रिज्या दी गई थी, त्रिज्या कितनी थी, दो गुणे दस घाते माइनस दस मीटर। ठीक, ये त्रिज्या थी। इतनी बात आपकी क्लियर हुई। आगे क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए। आगे कर रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन तीन गुणे दस घाते छह मीटर प्रति सेकंड की एक समान चाल से चक्कर लगा रहा था, मतलब चाल दिया है वी, तीन गुणे दस घाते छह मीटर प्रति सेकंड। इतनी बातें क्लियर हो गई। आगे करा कि भाई वृत्ताकार मार्ग के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की गणना करना, मतलब केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र बी ज्ञात करना है। ठीक, ध्यान से देखिए। अब हम आपको प्रश्न समझा रहे हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए। जैसे मैंने क्या कहा कि कोई एक वृत्ताकार मार्ग है, ठीक, जिसकी जो त्रिज्या है वो आर है। अब इसमें कोई एक इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है भाई, वृत्ताकार चक्कर लगा रहा, वृत्ताकार चक्कर लगा रहा। तो इलेक्ट्रॉन पहले पता तो करें कि इलेक्ट्रॉन कितना चक्कर लगा रहा है, क्योंकि एक चक्कर लगाने के कारण जो धारा उत्पन्न होगा, अगर कई चक्कर लगा रहा होगा तो ज्यादा धारा उत्पन्न होगा। तो सबसे पहले हम पता करेंगे कि इलेक्ट्रॉन कितना चक्कर लगा रहा है। तो लिखेंगे इलेक्ट्रॉन द्वारा लगाए गए चक्करों की संख्या, इलेक्ट्रॉन द्वारा लगाए गए चक्करों की संख्या, चक्करों की संख्या। तो प्यारे बच्चों चक्करों की संख्या क्या होगी, n इक्वल टू क्या हो जाएगा, चक्करों की संख्या n इक्वल टू, चाल कितनी है प्यारे बच्चों इसकी, v है, चाल कितनी है v, यहाँ देखो मैंने माना ना चाल v है बटे, अब दूरी कितनी है प्यारे बच्चों टू पाई आर, तो टू पाई आर मतलब एक चक्कर में तय की गई दूरी से अगर चाल में भाग दे देते हैं तो संख्या निकल आती है, ये एन आ गए। अब अगर हम कहें कि इसके कारण उत्पन्न धारा, इलेक्ट्रॉन के चक्कर के कारण उत्पन्न धारा, इलेक्ट्रॉन के चक्कर के कारण उत्पन्न धारा, चक्कर के कारण उत्पन्न धारा, तो प्यारे बच्चों उत्पन्न धारा I इक्वल टू होता है Q अपान T, ठीक। अब Q जो होता है वो एन ई के बराबर होता है और T आपका T, ध्यान दीजिए अगर मैं मान लूं इलेक्ट्रॉन के एकांक कह लिया जाए, जैसे मैंने कहा कि एकांक सेकंड में या एक सेकंड की बात कर लिया जाए, किसकी बात कर लिया जाए प्यारे बच्चों, यदि t बराबर एक सेकंड, मैंने कहा कि एक सेकंड में, यानी कह दिया जाए कि प्रति सेकंड इलेक्ट्रॉन के चक्कर लगाने के कारण प्रति सेकंड उत्पन्न धारा, तो t की वैल्यू एक हो जाएगी। तो भाई n की वैल्यू मैंने निकाला है v बटे टू पाई आर, t की वैल्यू आपकी एक हो ही गई है तो रखना चाहो तो रख लो, और e यहाँ हो गया, मतलब I की value V E upon two pi R आया, I की वैल्यू आई वी ई बटे टू पाई आर, ठीक। अब हमको क्या ज्ञात करना था भाई, केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। तो चलिए, तो केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक हम लोगों ने पढ़ा, केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, तो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र जो होता है B इक्वल टू होता है म्यू नॉट बटे टू आई अपान आर, त्रिज्या जो होती है, ठीक। तो केवल वैल्यू रखते हैं, म्यू नॉट बटे टू आई की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों, वी ई बटे टू पाई आर, ठीक हो गए, और इंटू पहले से क्या है, आर है। चलिए ध्यान से देखना है केवल आपको, आगे केवल ध्यान से देखिए, आपका हो जाएगा दो दूनी चार, तो म्यू नॉट अपान कितना आ जाएगा फोर पाई वी ई आर का गुणा आर से कर दिए आर स्क्वायर. चलिए वैल्यू क्यों रखते हैं, म्यू नॉट की वैल्यू जो होती है, म्यू नॉट की वैल्यू होती है फोर पाई गुणे दस घाते माइनस सात। बच्चों आपको पता होना चाहिए ये फोर पाई पहले से है, आर, आर की वैल्यू आपको यहाँ दी गई है, देखिए आर की वैल्यू दी गई थी प्रश्न में, दो गुणे दस घाते माइनस दस, दस घाते माइनस दस का क्या हो जाएगा स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर है, और इंटू वी, वी का मान, वी का मान आपको दिया है तीन गुणे दस घाते छह, ठीक, और ई, ई का मान होता है एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस। चलिए केवल अब हल करना है पहले बच्चों इसी को, फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो जाएगा, ध्यान से देखिए अब क्या है आपके पास, यहाँ पर है, ऊपर है दस घाते माइनस सात, ठीक, और फिर कितना है, तीन है, फिर सोलह तिया अड़तालीस, देखिए सोलह तिया अड़तालीस तो चार दशमलव आठ हो जाएगा, और उन्नीस में से छह घट जाएगा, उन्नीस में से छह घट जाएगा तो दस घाते माइनस तेरह आ जाएगा। नीचे देखिए, अब देखिए दो का वर्ग करेंगे तो चार आएगा प्यारे बच्चों, और दस, दस दूनी बीस, दस घाते माइनस बीस, तो ये तेरह और सात बीस हो जाएगा, और ये आ जाएगा आपका चार दशमलव आठ बटे चार, तेरह सात क्या हो जाएगा बीस, दस घाते माइनस बीस, और नीचे भी दस घाते माइनस बीस आएगा। ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, बारह चौके क्या हो जाएगा अड़तालीस हो जाएगा प्यारे बच्चों, तो आपका आ जाएगा एक दशमलव दो टेस्ला। इस प्रकार आप केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर सकते हैं। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो प्यारे बच्चों, आप ले लीजिए। फिर हम बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो प्यारे बच्चों आपका नेक्स्ट प्रश्न क्या है, एक अपवर्तनीय खगोलीय दूरदर्शी में प्रतिबिंब का बनना स्वच्छ किरण आरेख बनाकर समझाइए। तो प्यारे बच्चों ये भी प्रश्न आपके आई लिंक पे दिखाई पड़ रहा होगा या लिंक डिस्क्रिप्शन में ये भी वीडियो है, आप जाके वहां से इस प्रश्न का समाधान देख सकते हैं प्यारे बच्चों। वहां पर मैंने इसको विस्तार पूर्वक समझाया है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। अपवर्तनी का मतलब है, जिसे हम कहते हैं अपवर्तनी का मतलब है, इसे हम लोग अपवर्तीय खगोल दूरदर्शी भी कह सकते हैं। तो है ये, ये चीज है प्यारे बच्चों, आप जाके वहां देख सकते हैं। ठीक, उम्मीद करता हूं कि आपने अगर देखा है तो समझ में आया होगा, नहीं देखे हैं तो जाके वो वीडियो जरूर देखिएगा प्यारे बच्चों। चलिए अगला घ नंबर की पारी आती है। घ नंबर क्या करा कि एक इलेक्ट्रॉन 500 वोल्ट के विभवांतर से त्वरित किया जाता है। विभवांतर ध्यान देना है, 500 वोल्ट मतलब V दिया है प्यारे बच्चों, वह कितनी चाल प्राप्त कर लेगा, मतलब V, ये कैपिटल V है और स्मॉल v पूछ रहा है, ये चाल पूछा, ये विभव दिया है। तो चलिए ध्यान से देखते हैं, इसको हटाते हैं और वो सवाल पे आते हैं प्यारे बच्चों। तो जो आपको दिया है सो चीज पहले लिख लीजिएगा। तो प्यारे बच्चों कौन सा प्रश्न है, ये पांचवें का घ नंबर है ना, तो पांचवें का घ नंबर, तो ये V दिया था 500 वोल्ट, कितना था प्यारे बच्चों 500 वोल्ट था। ठीक, इतनी बातें क्लियर हो गई। चाल पूछ रहा था प्यारे बच्चों, तो चाल मान लेते हैं अलग दिखाने के लिए वीई, चाल पूछ रहा है। चलिए चाल ज्ञात करते हैं। तो प्यारे बच्चों ध्यान से समझना कि 500 वोल्ट विभवांतर से त्वरित किया गया था, मतलब किसी भी बैटरी के द्वारा उसको इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा दिया जा रहा है। तो प्यारे बच्चों बैटरी स्थित है तो उसके कारण स्थितिज ऊर्जा होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन को त्वरित करने में जो कार्य करना पड़ेगा वही कार्य ही, वही कार्य ही इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा में बदल जाएगी, वही कार्य ही गतिज ऊर्जा के बराबर होगी। इस बात को ध्यान देना, इलेक्ट्रॉन को त्वरित करने में जो किया गया कार्य होगा वो गतिज ऊर्जा के इक्वल होगा, इस बात को ध्यान देना। चलो तो मतलब कहने का मतलब है प्यारे बच्चों कि लिखेंगे इलेक्ट्रॉन को त्वरित करने में, इलेक्ट्रॉन को त्वरित करने में क्या प्यारे बच्चों, त्वरित करने में करने में किया गया कार्य, किया गया कार्य, ध्यान देना यही किया गया कार्य ही स्थितिज ऊर्जा होती है प्यारे बच्चों, इस बात को ध्यान देना। किया गया कार्य W equal to Q into V पड़ा है, कहां से आया, V बराबर W अपॉन Q से आया, ठीक प्यारे बच्चों। Q के स्थान पे इलेक्ट्रॉन है तो E इंटू क्या हो जाएगा V, यही W ही आपका स्थितिज ऊर्जा का काम करता है। समीकरण नंबर एक बना लिए, ठीक। अब हमने पढ़ा था कि हमने क्या कहा प्यारे बच्चों, मान लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान क्या है, m है, माना इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो क्या है, m है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान क्या है प्यारे बच्चों, m है। इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो m है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान m है तो गतिज ऊर्जा होगी K equal to half M V E का स्क्वायर। समीकरण नंबर दो। अभी मैंने शुरुआत किया था तो बोला कि भाई जितनी स्थितिज ऊर्जा होगी वो गतिज ऊर्जा की इक्वल होगी, मतलब U और U इक्वल टू क्या है, K, U equal to K, U की वैल्यू रख दो, E इंटू we, इसकी वैल्यू रख दो एक बटे दो एम वी स्क्वायर। चलिए ध्यान से देखिए, मुझे यही वी स्क्वायर ही ज्ञात करना है, तो क्या करेंगे सोचिए, इनका गुणा यहाँ कर दे तो भाई टू ई वी हो जाएगा बराबर एम वी स्क्वायर, ये एम इधर आ जाएगा तो उधर गुणा में है तो इधर आ जाएगा भाग में, तो टू ई वी बटे क्या आ जाएगा एम बराबर वी स्क्वायर। इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या लग जाएगा under root two E V बटे एम बराबर वी ई। आप ज्ञात करना, केवल वैल्यू रख दो, दो गुणे ई की वैल्यू एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस है, वी का मान आपको पाँच सौ वोल्ट दिया ही था, एम का मान होता है नौ दशमलव एक गुणे दस घाते माइनस इकतीस, ठीक, ये अंडर रूट में सारा चीज बराबर वी ई। तो गाइज आप इन सबको सॉल्व कीजिएगा, अगर सॉल्व कर कीजिएगा प्यारे बच्चों, थोड़ा बहुत हम सॉल्व कर दे रहे हैं। देखिए ये इकतीस कट जाएगा तो ऊपर माइनस बारह बचेगा और ये पॉइंट से ये वाला पॉइंट कट जाएगा, ठीक। तो क्या बचेगा आपके पास अंडर रूट में, देखिए दो गुणे सोलह बचेगा और यहाँ कितना बचेगा दस घाते माइनस बारह और यहाँ पाँच, देखिए पांच दूनी दस कर दे रहे हैं, पांच दूनी कितना कर दे रहे हैं प्यारे बच्चों दस, ठीक, ध्यान से देखिएगा। और उसके साथ या पांच सौ दूना एक हजार कर दीजिए डायरेक्टली, तो क्या आ जाएगा, ध्यान से देखिए, तो क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों एक हजार गुणे सोलह गुणे दस घाते माइनस बारह पूरे एक बटे इक्यानवे। अब एक दो तीन, यहाँ से बारह में से तीन कम हो जाएगा नौ, सोलह इक्कीस सोलह हो जाएगा, ठीक। और एक चीज आप ठीक सोलह के सोलह, तो अंडर रूट लगाइए और सोलह के कितना हो जाएगा सोलह बटे इक्यानवे, बारह में से तीन कम हो जाएगा दस घाते माइनस नौ, ठीक।
अब आपको ये हल करना है, आपको ध्यान से देखना, यही चीजें आपको हल करनी है प्यारे बच्चों। अब क्या करना है भाई, सोलह और इक्यानवे, तो इक्यानवे में जब हम सोलह का भाग देंगे, इक्यानवे में क्या कर देंगे प्यारे बच्चों, जब हम सोलह का क्या कर देंगे भाग देंगे। यहाँ ध्यान देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ से थोड़ी सी गलती हुई थी, माइनस इकतीस कटा तो माइनस बारह यहाँ बचा था, ये माइनस बारह जाएगा तो ऊपर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये प्लस बारह, तो बारह तीन कितना हो जाएगा पंद्रह, बारह तीन कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों पंद्रह, दस घाते कितना हो जाएगा पंद्रह। ध्यान देना, इक्यानवे में जब हम सोलह का भाग देंगे तो जीरो दशमलव एक सात पाँच गुणे दस घाते पंद्रह आएगा, ठीक ठीक प्यारे बच्चों। अब पॉइंट को हम एक अंक उधर ले जा रहे हैं तो एक दशमलव सात पाँच, वहां कितना हो जाएगा चौदह, कितना हो जाएगा यहाँ चौदह हो जाएगा, ठीक। अब वी ई, अब एक दशमलव सात पाँच का वर्गमूल निकालेंगे तो एक दशमलव तीन दो और इसका वर्गमूल निकालेंगे दस घाते सात मीटर प्रति सेकंड, ये वी ई की वैल्यू आएगी। मतलब जो उसका चाल था वो एक दशमलव तीन दो गुणे दस घाते सात मीटर प्रति सेकंड। तो उम्मीद है कि आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा प्यारे बच्चों। चलिए आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। पहला प्रोसेस आपको क्या करना था, ध्यान से देखना है। वी दिया था, वी ई ज्ञात करना था, मतलब चाल ज्ञात करना था। इलेक्ट्रॉन को त्वरित करने में जो हम कार्य करेंगे वही कार्य ही ऊर्जा में संचित होता था, स्थितिज ऊर्जा में, और स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा के बराबर थी। कंडीशन रखे ई वी बराबर हाफ एम वी स्क्वायर लगाए, फिर उसके बाद यहाँ से वी स्क्वायर ज्ञात करना था तो वी, वी की फार्मूला हमने निकाला जो कि टू ई वी बटे एम था, वैल्यू रख दिए, हल कर डाले, आपका आंसर आ गया। इस प्रकार आपका पांचवें का घर नंबर कंप्लीट होता है। अब हम आगे के प्रश्न को देखते हैं। क्या अगला प्रश्न आपसे, तो प्यारे बच्चों देखिए अगला प्रश्न क्या करा कि घ में आपको अथवा करके दिया है, आप ये अगर नहीं करना चाहें तो आपको ये भी कर सकते हैं, अपवाह वेग तथा विद्युत धारा के बीच में संबंध स्थापित कीजिए। तो प्यारे बच्चों ये भी प्रश्न का जो लिंक है आपको I link पे दिखाई पड़ रहा होगा, आप वहां से देख सकते हैं जाके, या तो प्लेलिस्ट में है प्यारे बच्चों, वहां से आप इस शेडिंग को समझ सकते हैं, वहां से इस शेडिंग को देख सकते हैं। इसलिए मैंने इसको यहाँ पर नहीं बताया है। प्यारे बच्चों आप कष्ट करके एक इतना तो कर सकते हो प्यारे बच्चों, जाके वहां देख लीजिएगा, ठीक। उसके बाद अंग नंबर करा बोहर के परमाणु मॉडल की अभिग्रहित लिखकर समझाइए, यानी बोहर के परमाणु मॉडल को भी बताना है और ध्यान से समझना प्यारे बच्चों, ये भी मैंने क्लास में पढ़ाया है, परंतु हो सकता है कि आप थोड़े छोटे प्रश्न थे इसलिए हमने इसको यहाँ पर लिख दिया है, यहाँ बता दिए, बता दे रहे हैं, परंतु आप जाके अगर देखना चाहो तो ये भी देख सकते हो प्यारे बच्चों। चलिए अंगा नंबर करते हैं भाई, पांचवें का अंगा नंबर, पांचवें का अंगा नंबर बोहर का परमाणु मॉडल, ध्यान से समझना। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई सर जी एक ही पेज पे कितना सब कुछ करा दे रहे हैं भाई। देखो भाई पेज की, की पैसे आ, पेज के पैसे लगते हैं प्यारे बच्चों। आप लोग को तो एक काम करना रहता है, लाइक और शेयर, वो भी आप लोग कंजूसी में करते हो भाई, कम से कम सबके पास तो शेयर कर दिया करो। चलो अब हम बात करेंगे भाई पांचवें का अंगा नंबर बोहर के परमाणु मॉडल का अभिग्रहित। तो बोहर का जो परमाणु मॉडल था वो क्या था प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा।
सबसे इनका पहला मॉडल था कि रदरफोर्ड के मॉडल में जो भी कमियां थी इनको, इन्होंने उनका सुधार किया था प्यारे बच्चों। सबसे इनका पहला मॉडल था कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगाता है जिसका कोणीय संवेग एन एच अपान टू पाई का क्या हो, पूर्ण गुणज हो। फिर दूसरा मॉडल इन्होंने क्या दिया था प्यारे बच्चों, चलिए दूसरा मॉडल उन्होंने ये दिया कि मान लीजिए प्यारे बच्चों कि इलेक्ट्रॉन जो है जिस कक्षा में चक्कर लगा रहा है, इलेक्ट्रॉन अगर इसे मैंने कहा कि इलेक्ट्रॉन इस कक्षा में चक्कर लगा रहा है, ये ऐसे ऐसे करके इसमें चक्कर लगा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन जिस कक्षा में चक्कर लगाता रहता है इस कक्षा में ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करता प्यारे बच्चों। इस बात को गौर से समझिएगा। और रदरफोर्ड भैया बोले कि ये ऊर्जा का लगातार उत्सर्जन करता रहता है, जो कि गलत बोल के गए थे, केवल बेवकूफ बना रहे थे हम लोगों को। तो प्यारे बच्चों इलेक्ट्रॉन जिस कक्षा में परिक्रमण करता है उस कक्षा में वो ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करता। परंतु हाँ, अगर बाहर से आप इसको ऊर्जा दे दोगे, बाहर से आप अगर ऊर्जा दे दोगे ना, तो ये अपनी कक्षा को छोड़कर उत्तेजित कक्षा में क्या कर जाता है, कूद जाता है, उत्तेजित कक्षा में चला जाता है। यही इनके तीन सिद्धांत हैं प्यारे बच्चों, वो हमने लिखा, आप देखिए ध्यान से देखिएगा क्या कर रहा है। आइए, सबसे पहला बोहर का परमाणु मॉडल हेडिंग बनाना है, उसके बाद उनका पहला लिखा है इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगाता है जिनका कोणीय संवेग एन एच अपान टू पाई का क्या हो, पूर्ण गुणज हो। यानी सबसे पहला सिद्धांत यही है कि भाई बोहर उन, आ, ने बताया कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगा सकता है भाई जिनका कोणीय संवेग एन एच अपान टू पाई का पूर्ण गुणज हो। मतलब ये नहीं कर, उनके कहने का मतलब था कि परमाणु के चारों तरफ सभी कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन चक्कर नहीं लगाएगा, केवल उन्हीं में लगाएगा जिसका संवेग ये हो प्यारे बच्चों। तो इसका फॉर्मूला हम लिख सकते हैं M V R upon N H upon two pi. आगे सेकेंड क्या था कि किसी भी कक्षा में घूमता हुआ इलेक्ट्रॉन ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करता, मतलब परमाणु अस्थायी रहता है। परमाणु के अस्थायित्व की व्याख्या यहाँ पर रही प्यारे बच्चों, कि कहने का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन घूमेगा तो अपने ऊर्जा से नहीं घूमता, वो कक्षाओं की ऊर्जा से चक्कर लगाता है, इसीलिए तो ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करता प्यारे बच्चों। और थर्ड लाइन का क्या है कि जब किसी इलेक्ट्रॉन को बाहर से ऊर्जा मिल जाए तो वह उत्तेजित कक्षाओं में चला जाता है, और उत्तेजित कक्षाओं में जाने के बाद प्यारे बच्चों, जैसे मैंने कहा कि ये इसकी कक्षा है, ये इसकी कक्षा, इलेक्ट्रॉन यहाँ चक्कर लगा रहा था, इसे बाहर से आप ऊर्जा दे दिए ना तो ये तीसरे चौथे कक्षा में पहुंच जाएगा और वहां ज्यादा समय तक नहीं रहता, दस घाती माइनस आठ सेकंड तक रहता है, फिर लौट आता है प्यारे बच्चों। इसी को हम संक्रमण कहते हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से समझना। ये है बोहर का परमाणु मॉडल। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपको दिख भी रहा होगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक। अब हम बातें करेंगे अगले प्रश्न की।
देखिए प्यारे बच्चों, इतनी देर तक हमने सभी प्रश्न जो थे वो छोटे छोटे थे, तीन तीन नंबर के थे, हमने उनको बहुत जल्दी जल्दी करके समाप्त कर दिया। अब जो है हमारे पांच नंबर के प्यारे बच्चों प्रश्न आते हैं, वो पांच नंबर का प्रश्न क्या है, देखिए सबसे पहले छठवां नंबर करा, हाइगेंस के तरंग सिद्धांत के आधार पर प्रकाश के तरंग के परावर्तन के नियम की व्याख्या कीजिए। प्यारे बच्चों भाई इसको आप जितना स्टार देना चाहो उतनी स्टार दे दो, ये आपको एग्जाम में पूछना ही पूछना है, ध्यान से समझ लो। ये भी और अथवा करके जो दिया है, एक पतली एकल झिल्ली द्वारा एक वर्णी प्रकाश के लिए विवर्तन की विवेचना कीजिए और उच्चिष्ट की कोणी चौड़ाई का व्यंजक प्राप्त कीजिए। प्यारे बच्चों ये दोनों प्रश्न भाई बेरी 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 बीबीआई मतलब कर लिया जाए, very very important most important question है प्यारे बच्चों। यदि आप इन दोनों क्वेश्चन आपके तैयार नहीं है तो प्यारे बच्चों ये दोनों प्रश्न हमने पढ़ा के रखा है, इन दोनों प्रश्नों का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या तो I link पे छठवें नंबर का प्रश्न दिखाई पड़ेगा, आप वहां से जाके इसको जरूर देखिए और तैयार कर लीजिए प्यारे बच्चों, श्योर है हंड्रेड परसेंट है कि आपके एग्जाम में ये प्रश्न पूछने वाला है प्यारे बच्चों। ये और ये ये दोनों प्रश्न हमने पढ़ाया है, तो आप वहां पर जाके जरूर देखिए प्यारे बच्चों। अगला, फोटो डायोड की संरचना एवं कार्यविधि का वर्णन कीजिए। प्यारे बच्चों इसकी जो क्लास है वो अभी हाल में ही एक या दो दिन पहले ये क्लास आई थी प्यारे बच्चों, और उम्मीद है कि आपने ये क्लास देखा होगा, नहीं देखा तो ये प्रश्न जाके आप जरूर देखिए प्यारे बच्चों, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि पांच नंबर के प्रश्न है प्यारे बच्चों, आप वहां जाके देख सकते हैं। इसी प्रश्न का अथवा जो है वो मैं बता रहा हूं क्योंकि न्यूमेरिकली है। देखिए किसी प्रिज्म का अपवर्तन कोण ए है और अपवर्तनांक कितना है, तो न्यूनतम विचलन कोण का मान क्या होगा। ध्यान से प्रश्न देख लीजिए प्यारे बच्चों, और न्यूमेरिकलों का ये समझ लो कि भाई ये सिकंदर है, राजा है, ये बार बार आएगा न्यूमेरिकलों में, ऐसा प्रश्न बार बार पूछता प्रश्न, तो भाई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये भी लगा के रखो। चलो देख लीजिए प्रश्न, अपवर्तनांक कॉट ए बटे दो दिया है तो विचलन कोण न्यूनतम पूछ रहा है। चलो आराम से हम ज्ञात करेंगे प्यारे बच्चों। चलिए दिख रहा है ना यहाँ से कौन सा था भाई, सातवें का अथवा नंबर लिख दे रहे हैं, सातवें का अथवा प्रश्न। अपवर्तनांक दिया था यानी n equal to cot A बटे दो आपके प्रश्न में दिया है, ठीक। उसके बाद क्या कर रहा है ध्यान से देखिएगा, अपवर्तन कोण ए था और डेलियम ज्ञात करता ज्ञात करना था, न्यूनतम विचलन कोण ज्ञात करना था। चलिए ज्ञात करते हैं। तो प्रिज्म के सूत्र से ऐसे लिखना है आपको, प्रिज्म के सूत्र से, प्रिज्म का सूत्र क्या कहता है प्यारे बच्चों, n equal to sine A plus del M बटे कितना है, दो है, पूरे के बटे साइन ए बटे कितना है, दो है। बोलिए इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों। n की वैल्यू तो रख सकते हैं कॉट ए बटे दो बराबर इधर sine A plus del M बटे दो पूरे के बटे साइन ए बटे दो। थोड़ी राइटिंग पुअर है प्यारे बच्चों, इसके लिए खेद है, बहुत पुअर है, ध्यान से देखिए। अब कॉट को हम लिख सकते हैं प्यारे बच्चों, कॉट को बहुत बचपन में हमने पढ़ा था कि भाई कॉस ए बटे दो बटे साइन ए बटे दो, ये लिखा जा सकता है। यानी कॉट ए का फार्मूला होता है प्यारे बच्चों कॉस ए, ठीक। चलिए यहाँ रख देंगे भाई, कॉट ए को रखेंगे, कॉट ए को रखेंगे कॉस ए बटे दो पूरे के बटे साइन ए बटे दो, ठीक। वहां इक्वल टू कितना है, sine A plus del M बटे दो, ठीक, पूरे के बटे साइन ए बटे दो। कुछ चीज तो कैंसिल हो जाएगी, देखिए कैंसिल हो गया। अब कॉस ए बटे दो, प्यारे बच्चों हमने ये भी फार्मूला पढ़ा है, साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा होता है। मतलब हम यहाँ कॉस ए के स्थान पे ये लिख सकते हैं, तो लिखेंगे कॉस साइन नब्बे थीटा के स्थान पे कितना है प्यारे बच्चों, ए बटे दो है, समझ गए आप। ये आ गया sine A plus del M बटे दो। ध्यान से देखिए ये ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। आगे ध्यान से देखिए, अब आपके क्या है, नब्बे दूना एक सौ अस्सी, तो ये आ जाएगा एक सौ अस्सी माइनस ए बटे दो, उधर बचा ए प्लस डेल एम बटे दो, ये ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। चलिए डेल एम ज्ञात करना, तो ए को हम इधर कर देंगे, तो ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों क्या होगा, तो 180 माइनस ए है, तो ये आपका प्लस ए है, तो इधर आएगा तो माइनस ए हो जाएगा बराबर del M, minus A minus A जोड़ के हो जाएगा minus two A equal to del M. तो इस प्रकार न्यूनतम विचलन कोण हम ज्ञात कर सकते हैं प्यारे बच्चों। और पांच नंबर का प्रश्न है, सोच लो, पांच नंबर तो आपको थ्योरी लिखने में काफी मेहनत करना पड़ेगा प्यारे बच्चों। तो उम्मीद है कि आपको ये सवाल समझ में आया होगा। अगर अभी तक आपने वीडियो शेयर नहीं किया तो यार एक बार दोस्तों के पास जम के शेयर करो। अगर आप लोग इस वीडियो पे अच्छा सा रिस्पांस दोगे, कम से कम टारगेट आपका जो है हंड्रेड लाइक्स का, अगर आप हंड्रेड लाइक्स इस वीडियो पे देते हैं प्यारे बच्चों, तो अगली वीडियो आपको बहुत जल्द ही मिलेगी, ठीक। उम्मीद है कि आप इस तो प्यारे बच्चों अभी हम लोगों ने ये प्रश्न देखा था। अब ये आठवां नंबर क्या करा, सिद्ध कीजिए कि एक समरूप त्रिज्य चुंबकीय क्षेत्र में, मतलब एक समरूप चुंबकीय समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही कुंडली पर आरोपित बल युग्म आघूर्ण tau equal to N I A B होता है। यहाँ प्रतीकों का अपने समान अर्थ है। तो प्यारे बच्चों एन का मतलब होता है फेरों की संख्या, आई मतलब धारा, ए मतलब क्षेत्रफल, बी मतलब चुंबकीय क्षेत्र। ये भी प्रश्न हमने आपको पढ़ा के रखा प्यारे बच्चों, तो आप ये भी जाके वहां पर देख सकते हैं। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारा लूप पे लगने वाला बल आघूर्ण, ये भी आपको आई लिंक पर दिखाई पड़ रहा होगा प्यारे बच्चों, या प्लेलिस्ट में इसका भी वीडियो है, आप वहां से जाके देख सकते हैं प्यारे बच्चों। इसलिए मैंने इस प्रश्न को सॉल्व नहीं करा। हाँ प्यारे बच्चों, अगर आप कोई भी वीडियो नहीं, कोई भी जो प्रश्न मैं छोड़ रहा हूं, अगर उस प्रश्न का लिंक के द्वारा आप नहीं पहुंच पा रहे हैं या आपके पास इसका वीडियो नहीं पहुंच पा रहा, तो आप कमेंट में जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों, तो मैं इस प्रश्न के लिए पर्सनली इस प्रश्न का शॉर्ट वीडियो। तो प्यारे बच्चों देखिए, जो प्रश्न अभी आठवां था, आठवें का अथवा कह रहा है कि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या तथा एक दशमलव पांच अपवर्तनांक वाले कांच के गोले में वायु का बुलबुला केंद्र से एक सेंटीमीटर दूरी पर है। व्यास की दिशा में देखने पर बुलबुले के प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए जब बुलबुला कांच के निकटतम पृष्ठ की ओर आता देखा और देखा जाता है। मतलब प्यारे बच्चों प्रश्न थोड़ा सा कुछ भी नहीं है, बहुत ही आसान प्रश्न है, केवल आप प्रश्न को एक बार देख तो लिए है ना। अब चलिए आइए हम लोग सवाल आपके सामने रहेगा। आठवें का ये आपका अथवा नंबर करके है प्यारे बच्चों, ध्यान दीजिए अथवा वाला प्रश्न, ठीक। अब क्या करा, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या मतलब आर की वैल्यू दे रखी है तीन सेंटीमीटर, अपवर्तनांक दिया है एन इक्वल टू एक दशमलव पांच। फिर आगे करा भी कि बुलबुला केंद्र से एक सेंटीमीटर की दूरी पर है, मतलब यू की वैल्यू आपकी एक सेंटीमीटर है। चिन्ह परिपाटी से प्यारे बच्चों दूरी ऋणात्मक हो जाएगी, त्रिज्या भी ऋणात्मक होगी आपकी। आगे करा, व्यास की दिशा में देखने पर बुलबुले से प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात करनी है। तो प्यारे बच्चों आगे ध्यान से देखिएगा आपको करना क्या है। क्या हम इसे इसे लिख सकते हैं तीन बटे दो? बिल्कुल लिख सकते हैं। ये चीज तीन बटे दो हो जाएगा, यानी कहने का मतलब है कि ये वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक है। वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक तीन बटे दो या डेढ़ कर सकते हैं, दोनों एक ही मतलब। अब आप प्रश्न समझिए तब आप समझेंगे क्या करना क्या नहीं करना। ध्यान से देखिए, जैसे उन्होंने क्या कहा प्यारे बच्चों कि ये कोई क्या करा भाई, कांच का गोला है, ये कोई कांच का गोला है जिसकी जो त्रिज्या है वो तीन सेंटीमीटर है। चलो मान लिए तीन सेंटीमीटर, इसका केंद्र सी हो गया, ठीक। अब क्या करा कि यहां से यहां से करा है कि कांच के गोले में वायु का बुलबुला केंद्र से एक सेंटीमीटर की दूरी पर है, मतलब केंद्र से एक सेंटीमीटर की दूरी पर यहां पर कोई वायु का क्या है, बुलबुला है प्यारे बच्चों। क्या है प्यारे बच्चों, वायु का क्या है, बुलबुला है। ध्यान से देखिए, कांच के गोले में वायु का क्या है, ये एक बुलबुला है, ठीक, जो कि एक सेंटीमीटर जो मैंने यहां लिखा है। आगे करा कि अब आप समझिए कि आप बाहर क्या है, कांच के बाहर क्या है प्यारे बच्चों, वायु है। तो आपको पहले वायु से आप कांच में आएंगे, वायु से आप कांच में, तो कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक आपको दिया, अभी आपको वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक चाहिए, तो ध्यान देना वायु का अपवर्तनांक प्यारे बच्चों एक होता है, ध्यान दीजिएगा, यही हमारा काम एन वन का करेगा। किसका काम करेगा, एन वन का। तो ध्यान से देखना क्या हो जाएगा, यहां पर आपका क्या होगा प्यारे बच्चों, ए एन जी ना। तो अब यहाँ से अगर मुझे जी एन ए मतलब कांच का वायु के सापेक्ष अपवर्तनांक क्या हो जाएगा, एक बटे ए एन जी हो जाएगा। वैल्यू रख देते हैं एक बटे तीन बटे दो, तो दो ऊपर पहुंच जाएगा, तो जी एन ए की वैल्यू आ जाएगी दो बटे तीन, मतलब कांच का वायु के सापेक्ष अपवर्तनांक ये हो जाएगा। ठीक, इतनी बातें हो गई। ये काम करेगा हमारा एन टू का और वो वायु वाला काम करेगा एन वन का। तो एन टू की वैल्यू दो बटे तीन, एन वन की वैल्यू एक। तो अब हम सूत्र लगाएं तो हमारे पास सूत्र था एन टू बटे वी माइनस एन वन बटे यू बराबर N two minus N one बटे आर. वैल्यू रख दीजिए केवल, बस क्या करना है पहले बच्चों, वैल्यू रखते हैं एन टू, एन टू की वैल्यू कितनी है दो बटे तीन और ये वी हो जाएगा माइनस एन वन बटे एन वन बटे, तो एन वन की भी वैल्यू अगर आप देख पा रहे होंगे प्यारे बच्चों तो एक है। कितना है प्यारे बच्चों, एक है। चलिए एक रख देते हैं। यू, यू की वैल्यू आपके पास माइनस एक है, ठीक, बराबर। आगे ध्यान से देखिए, आगे क्या करा, एन टू, एन टू की वैल्यू कितनी प्यारे बच्चों, दो बटे तीन है, दो बटे तीन माइनस एक, आर, आर की वैल्यू कितनी है माइनस तीन है, कितनी है प्यारे बच्चों माइनस तीन है। चलिए रख लेते हैं, ध्यान देखिए अब क्या करते हैं कि ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, दो बटे तीन we plus एक हो जाएगा बराबर। यहाँ से देखिए तो तीन इक्के तीन, तीन में से दो घट जाएगा, माइनस एक बटे कितना आ जाएगा तीन, और ये गुणे माइनस तीन पहले से है, तीन तरीका कितना हो जाएगा नौ, तो दो बटे तीन we plus एक बराबर क्या हो जाएगा एक बटे माइनस नौ, और ऊपर भी माइनस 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 कैंसिल हो जाएगा प्यारे बच्चों, ये प्लस एक उधर जाएगा तो दो बटे तीन वी बराबर आ जाएगा एक बटे नौ माइनस एक, ठीक। तो नौ एक के नौ कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, हल करेंगे तो कितना आएगा जानते हैं, नौ में से एक घटाएंगे आठ बटे कितना आ जाएगा नौ आ जाएगा प्यारे बच्चों। ये दो बटे तीन वी, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, दो चौके कितना हो जाएगा आठ, तो एक बटे we equal to चार बटे तीन, ठीक प्यारे बच्चों। वी ऊपर जाएगा तीन भी ऊपर जाएगा तो we equal to आ जाएगा माइनस तीन बटे चार, तो जो भाग दे देंगे प्यारे बच्चों वही प्रतिबिंब की क्या आ जाएगी स्थिति आ जाएगी। इस प्रकार आपका ये प्रश्न आठवां भी क्या हो जाता है कंप्लीट हो जाता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तब हम बात करेंगे लास्ट प्रश्न की, इस खंड इस सेट का लास्ट लास्ट प्रश्न क्या है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। करा अन्योन प्रेरण से क्या अभिप्राय है, अन्योन प्रेरण गुणांक की परिभाषा लिखिए, दो समतल कुंडलियों के अन्योन प्रेरकत्व के सूत्र स्थापित कीजिए। प्यारे बच्चों ये भी प्रश्न यहाँ अन्योन प्रेरण और स्वप्रेरण दोनों होता है, वो दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों। और ये भी हमने क्लास आपको पढ़ाया, ये नौवें का जो आपका पहला पोर्शन है ये भी आपको वीडियो लिंक पे दिखाई पड़ रहा होगा, I link पे है, आप वहां से जाके देख सकते हैं प्यारे बच्चों। अगला है नाभिकीय विखंडन एवं नाभिकीय संलयन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। ये भी प्यारे बच्चों नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन क्या होता है कि जब दो हल्के नाभिक मिलकर, जब दो हल्के नाभिक काफी तेजी से गति करते हुए आपस में जुड़ जाते हैं तो जुड़कर एक बड़े नाभिक का निर्माण कर लेते हैं, तो वो नाभिकीय संलयन कहलाता है। और नाभिकीय विखंडन क्या होता है, जब कोई भारी नाभिक एक दूसरे से टकराते हैं तो क्या हो जाते हैं, वो अलग अलग बढ़ जाते हैं प्यारे बच्चों, तो वो हमारा क्या कहलाता है, नाभिकीय विखंडन। ये भी मैंने क्लास में पढ़ाया प्यारे बच्चों, इन दोनों का भी लिंक आपको आई लिंक पे दिखाई पड़ रहा होगा, आप वहां से जाके इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा इन सभी प्रश्नों को प्यारे बच्चों। इसी प्रश्न के साथ आपका जो ये सेट वन था वो पूर्ण रूप से क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। मैं उम्मीद करता हूं प्यारे बच्चों कि मेरे द्वारा ये हल कराया गया जो सेट है वो आपके एग्जाम में काफी मदद करेगा प्यारे बच्चों। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए सेट के साथ, तब तक आप अपने अब इस सेट को देखिए और अपनी तैयारी कीजिए प्यारे बच्चों, और उम्मीद करते होंगे कि आप बहुत सारा प्यार इस वीडियो पे दिखाएंगे। तब तक के लिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thank you all dear student प्यारे बच्चों, बाय बाय।